हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं साक्षी विश्नोई और स्वागत करती हूं आपका Magnet Brains पर, जो प्रोवाइड करता है फोर टू ट्वेल्थ क्लास तक के सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस बिल्कुल free of cost. So students, आज हम आज से हम स्टार्ट करेंगे आपका इंट्रोडक्टरी माइक्रो Economics का चैप्टर नंबर टू, जो कि है Theory of Consumer Behavior। हम क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में? एक्चुअल में हम देखेंगे कि कंज्यूमर कौन होता है। अब भाई Theory of Consumer Behavior नाम ही है तो हमें पता होना चाहिए कंज्यूमर कौन होता है। सो, हम देखेंगे कंज्यूमर कौन होता है, Consumer Behavior क्या होता है। अब ये कंज्यूमर जो बिहेवियर है वो भी तो देखना पड़ेगा कि Consumer Behavior क्या होता है, हमें पता होना चाहिए ना कि Consumer Behavior क्या होता है, उसका जो नेम है वो तो हमें पता ही होना चाहिए। कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच, जो Consumer Behavior की जो स्टडी होती है, जो थ्योरीज होती है, उसके अंडर आता है cardinal utility approach. Cardinal utility approach क्या होता है हम वो देखेंगे। टोटल यूटिलिटी, एक इंसान की टोटल यूटिलिटी क्या होगी वो हम देखेंगे। देन मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है वो हम जानेंगे। मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इन दोनों के कैसे न्यूमेरिकल सॉल्व किए जाते हैं, ये चीज़ हम जानेंगे। द कंज्यूमर्स बजट, एक कंज्यूमर का बजट क्या होता है। बजट तो आपने बहुत सुना होगा, आपके घर पे आपके पेरेंट्स भी बोलते होंगे ये चीज़ अपने बजट के बाहर है या इस मंथ का अपना ये बजट है। तो वो बजट क्या होता है, एक कंज्यूमर का क्या बजट होता है, हम वो देखेंगे। कैसे एक कंज्यूमर अपने बजट को डिफाइन करता है हम वो देखेंगे। इसमें कंज्यूमर के बजट सेट्स क्या होते हैं, बजट लाइन क्या होती है, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, इसको कैसे मेजर किया जाता है, इसको कैसे एक्सप्रेस किया जाता है, वो चीज़ हम इसमें देखेंगे। Preferences of the consumer, consumer की क्या प्रेफरेंसेस होती है, वो क्या प्रेफर करेगा, एक गुड के एक गुड के ऊपर वो कौन से गुड को रखेगा या कितने गुड्स वो एक साथ में प्रेफर करेगा, ये चीज़ें हम देखेंगे। Optimal choice of the consumer, consumer की क्या चॉइसेस होती हैं, वो कैसे चूज करता है डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस में से, वो देखेंगे। देन डिमांड, डिमांड आपने बहुत नाम सुना होगा, एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की इतनी डिमांड है या इकोनॉमी में तो इस चीज़ की डिमांड ही नहीं है, ऐसे आपने वर्ड्स तो सुने ही होंगे। सो डिमांड क्या होती है, एक पर्टिकुलर पर्सन की डिमांड क्या होती है, एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की क्या होती है, एक आपकी एक पर्टिकुलर डिमांड क्या है, वो हम देखेंगे। कैसे उसे कैलकुलेट किया जाता है, लॉ ऑफ डिमांड क्या बोलता है, डिमांड के थ्रू प्राइजेस कैसे डिटरमाइन किए जाते हैं, वो हम देखेंगे डिमांड में। मार्केट डिमांड, हमने देख लिया कि एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की क्या डिमांड होती है, Then market की क्या डिमांड होती है, पूरे बहुत सारे एक सेक्टर ऑफ सोसाइटी को हम लेंगे तो उस सेक्टर ऑफ सोसाइटी में क्या डिमांड होगी, बहुत सारे इंडिविजुअल्स क्या डिमांड करेंगे, वो होगी हमारी market demand. Elasticity of demand, elasticity of demand में हम देखेंगे कि जो प्राइसेस होती है कमोडिटीज़ की, जो गुड्स की प्राइसेस होती है, वो डिमांड को कैसे अफेक्ट करती है, उसका क्या अफेक्ट होता है। जब प्राइस कम होता है तो कंज्यूमर कैसे बिहेव करेगा, जब प्राइस ज़्यादा होता है तो कंज्यूमर कैसे बिहेव करेगा, ये चीज़ हम पढ़ेंगे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में। सो स्टूडेंट्स, ये था एक छोटा सा ब्रीफ समरी कि आप लोग आपके second chapter that is theory of consumer behaviour में क्या पढ़ने वाले हैं। हम अपने नेक्स्ट क्लास से, नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करेंगे कि कंज्यूमर क्या होता है, देन उसके बिहेवियर क्या होते हैं and so on. So students get ready, आपका सेकेंड चैप्टर बहुत ही अच्छा चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आपको बहुत मज़ा आने वाला है पढ़ने में। सो स्टूडेंट्स, आज हम आपके इंट्रोडक्टरी माइक्रो Economics का चैप्टर 2 जो कि है theory of consumer behaviour start करेंगे। Theory of Consumer Behavior क्या होता है ये चीज़ तो हम देखेंगे ही जैसे जैसे हम चैप्टर में आगे बढ़ते जाएंगे कि क्या होती है, क्या थ्योरीज होती हैं, Consumer Behavior क्या होता है, Consumer Behavior की क्या थ्योरीज होती है, वो हम पता कर लेंगे। लेकिन उसके पहले हम ये तो देख लें कि कंज्यूमर क्या होता है। हमारे चैप्टर का नाम है भाई Theory of Consumer Behavior, तो हमें पता भी तो होना चाहिए कंज्यूमर क्या होता है, राइट। सो कंज्यूमर क्या होता है? A consumer is one who buys goods and services for satisfaction of wants. Consumer एक वो इंसान है, कंज्यूमर एक वो पर्सन है जो कि गुड्स एंड सर्विसेज खरीदता है। क्यों खरीदता है? ताकि जो उसके वांट्स हैं वो सेटिस्फाई हो सके, ताकि जो उसके वांट्स हैं, जो उसे चाहिए वो फुलफिल हो सके। फॉर एग्जाम्पल, आप लोग कंज्यूमर हैं, ओके, आपके क्या वांट्स हैं? आपके वांट्स हैं कि आपको कोई ड्रेस चाहिए, ओके, आपके वांट्स हैं कि आपको कोई, आपको कोई वॉच चाहिए, शूज़ चाहिए, मोबाइल चाहिए, एक्सेट्रा। ये आपके कुछ वांट्स हैं, मतलब ये चीज़ें आपको चाहिए। तो एज ए कंज्यूमर आप क्या करेंगे? आप जाएंगे मार्केट में, आप जाएंगे, आप इन चीज़ों को परचेज करेंगे। इन चीज़ों को परचेज करने से क्या होगा? आपकी जो वांट्स है वो फुलफिल हो जाएंगे, आपकी जो नीड्स है वो फुलफिल हो जाएंगी। आपको, आपने एक ड्रेस ले ली, फिर आपको थोड़ी शांति होगी कि हाँ मेरे पास ये ड्रेस है, अभी मैं जब भी पार्टी में जाऊंगा तो मैं ये पहन के जाऊंगा, या मैं कहीं ट्रिप पे जाऊंगा तो मैं ये पहन के जाऊंगा। आपके पास ड्रेस हो गई, आपको थोड़ा शांति है कि ओके अब मेरे पास है। जब तक ये ड्रेस आपके पास नहीं थी तब तक आपको लगी हुई थी मुझे चाहिए, मुझे एक ड्रेस खरीदनी है, मुझे एक पेयर ऑफ क्लोथ खरीदना है, ये चीज़ थी, वो आपका क्योंकि वांट था। आप गए मार्केट में, आपने ये ड्रेस परचेज की, आपका वांट फुलफिल हो गया। सो आपको, आप सेटिस्फाइड हैं अब कि ओके अब मेरे पास मेरे जो वांट्स हैं वो फुलफिल हो गए। आपको वॉच खरीदनी थी, आपने वॉच ले ली, शूज़, मोबाइल।
एक कंज्यूमर क्यों खरीदता है चीज़ें? ताकि जो उसके वांट्स है वो सेटिस्फाई हो सके, है ना। जैसे कि आपने ड्रेस खरीदी तो आपका जो वांट था वो सेटिस्फाई हो गया। तो consumer is one who buys goods and services for satisfaction of wants. और कोई खास मोटिव होता नहीं है कंज्यूमर का गुड्स एंड सर्विसेज परचेज करने का, राइट right? जो एसेंशियल कमोडिटीज होती है, जैसे कि जो फूड स्टफ होता है, वो भी क्यों खरीदता है कंज्यूमर? क्योंकि वो उसकी वांट है, उसे भूख लगेगी तो उसे कुछ चाहिए होगा, वो उसकी वांट हुई ना, उसके पेट को कुछ खाने के लिए चाहिए, वो उस उसको नीड है कि उसे कुछ खाना है, तो वो एक वांट हुई। वो गए, उसने फूड खरीदा, उसने खाया, उसकी जो वांट थी वो कंप्लीट हो गई, वो सेटिस्फाइड है अब। सो, ऐसा कंज्यूमर वो पर्सन है जो कि गुड्स एंड सर्विसेज खरीदता है फॉर सेटिस्फेक्शन ऑफ वांट्स। ठीक, कंज्यूमर के क्या इंपॉर्टेंस होते हैं, कंज्यूमर क्यों इंपॉर्टेंट है, उसके कुछ इंपॉर्टेंस होते होंगे, किस काम आएगा कंज्यूमर? सिर्फ आपके लिए नहीं, आप एक कंज्यूमर हैं, आपने गुड्स खरीद लिया, आप सेटिस्फाइड हो गए, इसके अलावा भी तो कुछ काम होगा ना कंज्यूमर का। सिर्फ ऐसा थोड़ी ना जाएगा परचेज करेगा और हो गया काम खत्म। उसके जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस है वो क्या है? Create demand for various product. एक कंज्यूमर सिर्फ एक गुड तो कंज्यूम करता नहीं है। आप लोग हैं, आपको ड्रेस भी चाहिए, आपको वॉच भी चाहिए, आपको मोबाइल भी चाहिए, आपको बाइक भी चाहिए, कितने सारे वांट्स हैं आपके। ये सारे वांट्स अलग-अलग हैं, ये सारे जो वांट्स हैं वो डिमांड क्रिएट कर रहे हैं। आपको चाहिए मतलब आप जाएंगे उस चीज़ को परचेज करने या उस चीज़ की इंक्वायरी करने की क्या ये मार्केट में अवेलेबल है। तो ये क्या कर रहा है, ये डिमांड क्रिएट कर रहा है, right. And various various products की डिमांड क्रिएट कर रहा है। सिर्फ ऐसा नहीं कि पूरी इकोनॉमी में जितने लोग हैं उन सबको सिर्फ कपड़े ही चाहिए। इफ अगर सबको कपड़े चाहिए होते तो दूसरी कोई कमोडिटी होती ही नहीं हमारी इकोनॉमी में, बट ऐसा नहीं है। हम देखते हैं कितनी नंबर ऑफ कमोडिटीज़ हैं। सो वो क्यों है? क्योंकि जो हमारा कंज्यूमर है, जो आप लोग हैं, वो सब मिलके अलग-अलग प्रोडक्ट्स की डिमांड करते हैं। जैसे कि we have three consumers and two products, okay, consumer A, consumer B, consumer C, और वीट और राइस है। जो कंज्यूमर ए है उसको सिर्फ वीट चाहिए, उसको कोई मतलब नहीं है कि इस इकोनॉमी में राइस प्रोड्यूस हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसे क्योंकि राइस चाहिए ही नहीं। जो कंज्यूमर सी है उसको सिर्फ राइस चाहिए, उसको कोई मतलब नहीं है वीट का प्रोडक्शन हो रहा है, वीट सप्लाई हो रहा है उसका, मार्केट में वीट अवेलेबल है या नहीं है, उसको कोई मतलब नहीं है, ठीक। और जो कंज्यूमर बी है उसको वीट भी चाहिए, उसको राइस भी चाहिए, मतलब उसको इससे भी मतलब है कि वीट का कितना प्रोडक्शन है, वीट का कितनी सप्लाई है हमारी इकोनॉमी में एंड राइस की कितनी सप्लाई है। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो तीन कंज्यूमर हैं वो दो अलग-अलग प्रोडक्ट्स की डिमांड कर रहे हैं। एक बोल रहा है कि हमें सिर्फ वीट चाहिए, तो इस एक पर्सन के लिए वीट का प्रोडक्शन करना ज़रूरी है। सी बोल रहा है कि हमें सिर्फ राइस चाहिए, तो सी के लिए राइस का प्रोडक्शन करना ज़रूरी है। हमें दोनों चीज़ों का प्रोडक्शन तो करना पड़ेगा। एंड जो कंज्यूमर बी है वो बोल रहा है कि मुझे वीट भी चाहिए और मुझे राइस भी चाहिए, मतलब कि अब कंज्यूमर सी के, सॉरी कंज्यूमर बी के लिए तो वीट भी बनाना पड़ेगा और राइस भी बनानी पड़ेगी, उस राइस का भी प्रोडक्शन करना पड़ेगा। तो ऐसे ये डिफरेंट प्रोडक्ट्स के लिए डिमांड क्रिएट करते हैं। एनहेंस सर्विस डाइवर्सिफिकेशन, एक कंज्यूमर सिर्फ गुड्स को कंज्यूम नहीं करता है, कुछ सर्विसेज भी कंज्यूम करता है। कैसी सर्विसेज? आप बैंकिंग सर्विसेज लेते होंगे, आपने बैंक में एक अकाउंट खुलवा दिया है एंड उसमें आपने आपकी जो मनी था, जो अमाउंट था, वो उसको आपने डिपॉजिट कर दिया। वो आपको क्या सर्विस प्रोवाइड कर रहा है? बैंक क्या सर्विस प्रोवाइड कर रहा है कि आपका जो पैसा है वो सेफली रखा है। ये सर्विस आपको बैंक प्रोवाइड कर रहा है, राइट। इंश्योरेंस कंपनीज है, वो आपको क्या सर्विस प्रोवाइड कर रही है? इंश्योरेंस कंपनीज बोल रही है कि इफ, जैसे कि लाइफ इंश्योरेंस ले ले, इफ आपकी डेथ हो जाती है तो आपके जो फैमिली वाले हैं हम उन्हें हम आपके डेथ के बदले में मनी देंगे। ये एक सर्विस है कि एक इंसेंटिव मिल गया है हमें, एक कुछ सहारा मिल गया है कि किसी को खोया है तो हमें कुछ मनी तो मिल रहा है। हेल्थ इंश्योरेंस होते हैं, अगर आपकी तबीयत ख़राब है, आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो वो हेल्थ इंश्योरेंस से आप पैसे ले सकते हैं एंड उसे, उससे अपना इलाज करवा सकते हैं। सो, ऐसी कुछ सर्विसेज होती हैं जो कि यूज़ होती हैं। नाउ जो कंज्यूमर है, आप लोग हैं, आप सिर्फ गुड्स थोड़ी ना खरीदते हैं, सिर्फ clothes, watch, shoes, food, drinks, सिर्फ ये थोड़ी ना खरीदते हैं। आप सर्विसेज को भी तो यूज़ करते हैं, आप सर्विसेज का भी इस्तेमाल करते हैं। आपके सबके बैंक में अकाउंट्स होंगे, मोस्टली के इंश्योरेंस उसमें अकाउंट्स होंगे। Then you can have health care, बहुत सारी हेल्थ केयर भी चल रहे होंगे। ऐसी जो सर्विसेज हैं उनका यूज़ आप भी करते हैं। बिकॉज आपकी सर्विसेज की डिमांड बढ़ाते हैं आप, तो जो सर्विसेज है वो डाइवर्सिफाइड होती है, मतलब कि वो सर्विसेज में और एनहेंसमेंट होता है और अच्छे से उसमें पॉलिसीज बनाई जाती है ताकि वो आपको बेस्ट सर्विस प्रोवाइड कर सके। एनहांस सर्विस डाइवर्सिफिकेशन और डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज को लाया जाता है मार्केट में। Apart from consumption of goods, consumer consumes large variety of services also. Services like healthcare, banking, insurance services, etc.
ठीक। Now increase demand for consumer goods. जो कंज्यूमर है वो कंज्यूमर गुड्स की डिमांड बढ़ाता है। ऑब्वियसली एक कंज्यूमर कंज्यूमर गुड्स की डिमांड बढ़ाएगा। कंज्यूमर जाके कैपिटल गुड्स तो खरीदेगा नहीं। कैपिटल गुड्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स, याद होना चाहिए आपको। कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि एक प्रोड्यूसर यूज करता है फर्दर प्रोडक्शन में, जैसे कि मशीनरीज, ये जो होते हैं वो हमारे कैपिटल गुड्स होते हैं। तो एक जो कंज्यूमर है, जो आप लोग हैं, वो आप लोग जाके मशीनरीज तो खरीदेंगे नहीं। आप लोगों को मशीनरीज का क्या काम, आप कोई प्रोडक्शन प्रोसेस थोड़ी ना कर रहे हैं। सो आप लोग मशीनरीज नहीं खरीदेंगे, आप लोगों की क्या डिमांड होगी, आप लोग कंज्यूमर गुड्स खरीदेंगे। So increase demand for consumer goods. Consumer goods को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, durable goods and non durable goods. Durable goods वो गुड्स होते हैं जिनकी life span more than three years होती है, मोर देन थ्री इयर्स, जो तीन साल से ज़्यादा चलते हैं, ऐसे गुड्स को हम ड्यूरेबल गुड्स कहते हैं। जैसे कि जो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं, टीवी, फ्रिज, एसी, कूलर, ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं इनकी लाइफ, इनकी जो लाइफ होती है वो मोर देन थ्री इयर्स होती है, राइट। सो ऐसे गुड्स को हम ड्यूरेबल गुड्स कहते हैं। And non durable goods, durable goods क्या हुए, तीन साल की, तीन साल से ज़्यादा उनकी लाइफ होगी, तो नॉन ड्यूरेबल क्या होंगे, इसका अपोजिट हो जाएगा, because उसके आगे नॉन लग गया है, इसके आगे नॉन लग गया है तो ये ड्यूरेबल का अपोजिट हो जाएगा। जिसकी लाइफ तीन साल से कम हुई वो नॉन ड्यूरेबल गुड्स हो गए। जैसे कि फूड स्टफ, ड्रिंक्स, कोई भी खाने का आइटम है तो वो तीन साल से ज़्यादा थोड़ी ना चलता है, वो थोड़े टाइम में उनकी एक्सपायरी डेट होती है एंड वो ख़राब हो जाता है। सो ये नॉन ड्यूरेबल गुड्स हैं। सो कंज्यूमर गुड्स की डिमांड बढ़ाता है कंज्यूमर, वो ड्यूरेबल गुड्स को भी डिमांड करेगा, वो नॉन ड्यूरेबल गुड्स को भी डिमांड करेगा। हमें ड्यूरेबल गुड्स भी हम यूज़ करते हैं, आपके सभी के घर में रेफ्रिजरेटर्स होंगे, बाइक्स होंगी, कार्स होंगी, ये क्या है, ये ड्यूरेबल गुड्स हैं। एंड नॉन ड्यूरेबल गुड्स भी हैं आपके घर पे, फूड्स हैं, ड्रिंक्स हैं, ये क्या है, ये नॉन ड्यूरेबल गुड्स हैं। तो ये दोनों चीज़ की डिमांड एक कंज्यूमर बढ़ाता है, ठीक। तो ये था कि इम्पोर्टेंस ऑफ कंज्यूमर, कंज्यूमर किस चीज़ में इम्पोर्टेंट है, क्या इम्पोर्टेंस होते हैं उसके, वो क्या चीज़ें बेनिफिशियली करता है एक इकोनॉमी के लिए, वो थे हमारे importance of consumer. Okay, now consumer behaviour. I hope आपको ये चीज, ये टर्म तो हो गया क्लियर कि कंज्यूमर क्या होता है, हमारे चैप्टर के जो नेम है उसमें से कि कंज्यूमर क्या होता है। अब Consumer Behavior क्या होता है हम ये देख लेते हैं। हमें पता है कंज्यूमर क्या होता है, कंज्यूमर वो एक पर्सन है जो कि गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदता है ताकि जो उसके वांट्स है वो सेटिस्फाई हो सके, राइट। अब Consumer Behavior क्या होता है, बिहेवियर का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, बिहेवियर का मतलब होता है the way you act और बिहेव।
वो एक वे जिसमें आप किसी भी चीज़ को लेके एक्ट करेंगे या बिहेव करेंगे। जैसे कि ठंड है, ठंड का मौसम है अगर, तो आप कैसे एक्ट करेंगे कि आपको ठंडी लग रही है, ये आपका बिहेवियर है, राइट। गर्मी हो रही है आपको, आपको पसीना निकल रहा है, तो आपका, आप कैसे रिएक्ट करेंगे, आप कैसे बिहेव करेंगे कि कोई फैन ऑन कर दो, बहुत गर्मी लग रही है, ये आप बिहेव कर रहे हैं, इस तरह से आप एक्सप्रेस कर रहे हैं, राइट। सो बिहेवियर का मतलब क्या होता है? The way you act और behave. Consumer behavior deals with how consumer spend his income among all different goods and services. Consumer behavior वो बताता है कि एक कंज्यूमर अपनी जो पूरी इनकम है उसको डिफरेंट गुड्स एंड सर्विसेज में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करता है। मतलब कि जो उसकी इनकम है उस इनकम का कितना पार्ट वो किस गुड के लिए रखता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं कि एक कंज्यूमर की थाउजेंड रुपीज़ है इनकम, ओके, हम थाउजेंड ही मान रहे हैं कि उसकी इनकम थाउजेंड रुपीज़ है टोटल इनकम। अब उस कंज्यूमर के पास में बहुत सारी चॉइसेस हैं। वो जो कंज्यूमर है वो पार्टी करने जा सकता है, वो एक मूवी देखने जा सकता है, ट्रिप पे जा सकता है, क्लोथ्स खरीद सकता है, या फूड डिनर पे लंच पे जा सकता है अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपनी फैमिली के साथ में। अब वो कंज्यूमर उस थाउजेंड रुपीज़ को कैसे स्पेंड करेगा, वो कितना इस इन पांचों चीज़ों में से वो किस चीज़ में सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट करेगा, सबसे ज़्यादा खर्च करेगा, या फिर कौन सी कितने कितने अमाउंट में सारी चीज़ें खरीदेगा, या फिर कौन सी चीज़ निगलेक्ट करेगा, मतलब उसको यूज़ नहीं करेगा। मान लो उस कंज्यूमर ने सोचा है कि उसे पार्टी करना बहुत पसंद है, उसे मूवी तो नहीं देखना है, तो उसने मूवी को कैंसिल कर दिया। उसने सोचा हाँ मैं मूवी को कैंसिल करता हूँ, मेरे जो थाउजेंड रुपीज़ है अब मेरे पास बचा party, trip, clothes and food. फिर उसने थोड़ा और सोचा कि उस थाउजेंड रुपीज़ को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करें। उसके ने सोचा थाउजेंड रुपीज़ में अगर मुझे अच्छी पार्टी करनी है तो मुझे फाइव हंड्रेड रुपीज़ के तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ चाहिए मुझे पार्टी करने के लिए। अब जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ बचे हैं उसमें ये तीनों चीज़ें थोड़ी मुश्किल सी लग रही है उसे, तो उसने सोचा यार ट्रिप में ना बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाएगा एंड ट्रिप में अभी मेरे पास टाइम भी नहीं है, एक कभी वेकेशन होगी तब मैं ट्रिप पे चला जाऊंगा, तो उसने ट्रिप भी कैंसिल कर दी। ठीक, नाउ क्लोथ्स एंड फूड, अब उसके पास दो ऑप्शन और बचे, क्लोथ्स एंड फूड। अब उसने सोचा यार फूड पे क्यों खर्च करना है जब मैं पार्टी पे कर ही रहा हूँ, तो पार्टी में जाएंगे, पार्टी करूँगा तो खाना तो खाऊंगा ही, तो इस चीज़ को भी उसने कैंसिल कर दिया।
ओके, अब उसके पास बची पार्टी और क्लोथ्स। क्लोथ्स तो खरीदने हैं यार, क्लोथ्स की कमी हो गई है, अभी बहुत नया स्टॉक आया तो उसे क्लोथ्स तो खरीदने हैं। तो उसने बाकी के जो 500 थे वो उसने क्लोथ्स पे इन्वेस्ट कर दिए, उसने क्लोथ्स पे लगा दिए। तो उसने क्या, कैसे बिहेव किया, क्या एक्ट किया उसने इस थाउजेंड रुपीज़ को डिस्ट्रीब्यूट करने में? उसने इसके इतने पास इतने सारे ऑप्शंस थे, उसने जो ऑप्शन ज़रूरी नहीं थे उनको कैंसिल किए एंड जो बहुत ज़रूरी थे उनको लिए उसने। उसने सोचा पार्टी कर लेता हूँ 500 से एंड 500 के क्लोथ्स खरीद लेता हूँ। सो ये एक वे था कि वो उसने कैसे रिएक्ट किया, कैसे रिएक्ट किया कि इस थाउजेंड रुपीज़ को कैसे स्पेंड किया जाए। So this is consumer behaviour, how consumer spend his income, उसकी इनकम को कैसे स्पेंड करता है सारे डिफरेंट गुड्स एंड सर्विसेज में। Fine. Now study of consumer behaviour. अब कंज्यूमर का कुछ बिहेवियर है तो उसकी पढ़ाई भी तो करनी पड़ेगी। कैसे पता चलेगा हमें कि कंज्यूमर का बिहेवियर क्या है, कैसी चीज़ों में वो कैसे रिएक्ट कर रहा है, ये चीज़ तो हमें पता करनी पड़ेगी ना। So study of consumer behaviour को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, cardinal utility approach and ordinal utility approach. Okay, हम दो वे से कंज्यूमर के बिहेवियर को पढ़ सकते हैं, वो है कार्डिनल और ऑर्डिनल। कार्डिनल का मतलब क्या होता है? कार्डिनल का मतलब होता है किसी भी चीज़ को नंबर्स में डिफाइन करना। नंबर्स जैसे कि 1 2 3, किसी भी चीज़ को नंबर्स में डिफाइन करना उसे हम कार्डिनल कहते हैं। Cardinal utility approach, cardinal utility approach में हम ये पढ़ेंगे कि कैसे एक कंज्यूमर के बिहेवियर को नंबर्स में डिफाइन किया जा सकता है, expressed in numbers. Okay, law of diminishing marginal utility, जो कार्डिनल, कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच है उसके अंदर हम पढ़ेंगे कि law of diminishing marginal utility क्या होती है। अभी डाउट हो रहा होगा, मतलब क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि ये law of diminishing marginal utility क्या होती है। सो, इस चीज़ को हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि law of diminishing marginal utility क्या होती है, ये यूटिलिटी का मतलब क्या होता है ये भी हम तब पढ़ेंगे। अभी हमें क्या ध्यान रखना है कि हमारे पास Consumer Behavior को स्टडी करने के दो वेज हैं, cardinal utility approach and ordinal utility approach. Cardinal utility approach में हम क्या पढ़ते हैं, कैसे पढ़ते हैं कि नंबर्स में Consumer Behavior को कैसे डिफाइन किया जाए, उसे हम कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच में पढ़ते हैं। And ordinal utility approach opposite हो गया हमारे कार्डिनल के, यहाँ पे नंबर्स में डिफाइन नहीं किया जाएगा, यहाँ पे प्रेफरेंसेस के बेसिस पे डिफाइन किया जाएगा कि कौन सा गुड या सर्विस एक कंज्यूमर ज़्यादा प्रेफर कर रहा है दूसरे के बदले, वो हम ऑर्डिनल यूटिलिटी अप्रोच में पढ़ेंगे, expressed according to preferences. Indifference curve analysis, cardinal utility approach को हम इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस के थ्रू पढ़ेंगे कि कैसे यूटिलिटी कैसे यूटिलिटी मतलब कि सेटिस्फेक्शन एक कंज्यूमर का कैलकुलेट किया जाता है, वो हम प्रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग जब पढ़ेंगे, मतलब ऑर्डिनल यूटिलिटी में जब पढ़ेंगे तो वो हमें इंडिफरेंस कर्व पढ़ाएगा। ओके, सो ये था एक छोटा सा समरी कि आपका Consumer Behavior कैसे पढ़ा जाता है। हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे कि कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच क्या होती है, एंड then उसके बाद में हम देखेंगे कि ऑर्डिनल यूटिलिटी अप्रोच क्या होती है। सो स्टूडेंट्स, आज हम हमारे second chapter Theory of Consumer Behavior का टॉपिक कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच पढ़ेंगे। कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच क्या होता है स्टूडेंट्स? कार्डिनल का मतलब होता है नंबर्स में एक्सप्रेस करना, किसी भी चीज को नंबर्स में एक्सप्रेस करना उसे हम कार्डिनल कहते हैं। Cardinal expressing something in numbers as 1 2 3। So इस पूरे टर्म में से हमें कार्डिनल का मतलब तो पता चल गया कि कार्डिनल क्या होता है। नाउ व्हाट इज यूटिलिटी? ये एक न्यू वर्ड है आप लोगों के लिए कि यूटिलिटी क्या होता है। सो, देखते हैं यूटिलिटी क्या होता है। Utility is the want satisfying power of a commodity. एक कमोडिटी की वांट सेटिस्फाइंग पावर मतलब कि एक कमोडिटी आपको कितना सेटिस्फाई कर रही है। आपको क्लोथ्स खरीदने थे, आपने क्लोथ्स खरीदे, उनको खरीदने के बाद में आपको कितना सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, वो चीज़ हमें यूटिलिटी बताता है। और थोड़ा समझते हैं और क्लियर होगा अभी। Ability of a good to satisfy a want, एक गुड की कितनी एबिलिटी है कि वो एक वांट को सेटिस्फाई कर सके। आपने जो क्लोथ खरीदा है वो कितने आपके मन का खरीदा है, कितना आपको बिल्कुल जैसा आपको चाहिए था वैसा मिला है, ताकि जो आपका वांट है वो कंप्लीट हुआ। आपका वांट फुलफिल हुआ तो वो किस लेवल तक कंप्लीट हुआ। एज if आपने एक क्लोथ खरीदा, आपको अच्छा लगा था, फिर भी आप उसे 1 टू 10 के स्केल पे 5 रेट करेंगे, बिकॉज आपको कुछ और अच्छे की उम्मीद थी, बट बिकॉज अभी स्टॉक में नहीं था, बट स्टिल आपको खरीदना भी था, तो आप लेके आ गए। आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन कब मिलता? जब आपको वो 10 यूनिट्स की यूटिलिटी, 10 यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करता, तो आपको बहुत खुशी होती कि चलो बहुत अच्छा सा ड्रेस मिल गई है मुझे। हो सकता है आपने जब आप शॉप पे गए तो आपने बहुत सारे क्लोथ्स देखे होंगे, उसमें से कई क्लोथ्स होंगे जो आपको 2, 3, 4 यूनिट्स की सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड कर रहे होंगे। सो वो जो गुड्स हैं उनकी क्या कितनी एबिलिटी है कि वो इत, आपका जो वांट है, आपका जो वांट है वो अच्छे से सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे। सो यूटिलिटी हमें बताता है ability of a good to satisfy a want. एक गुड कितना एबल है, एक गुड में कितने फीचर्स हैं ताकि आपका जो वांट है वो फुलफिल हो सके।
Measured in terms of utils. जो यूटिलिटी है स्टूडेंट्स उसे हम यूटिल्स में मेजर करते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, कैसे मेजर करते हैं? एज इन जैसे आपने देखा होगा वेट, आपका जो वेट है वो आप केजी में मेजर करते हैं, राइट right? आपकी वेट आप केजी में मेजर करते हैं, आपकी जो हाइट है वो आप फीट में मेजर करते हैं। तो हमारे पास कुछ टर्म्स हैं कि अगर फीट है तो मतलब वो हाइट से रिलेटेड होगा, केजी है तो वो वेट से रिलेटेड होगा, किसी चीज़ की लेंथ देखनी है तो वो मीटर सेंटीमीटर वैसे रिलेटेड होगी, किसी चीज़ की आपको डिस्टेंस देखना है तो वो किलोमीटर से रिलेटेड होगा। तो हमारे पास कुछ टर्म्स होते हैं हर एक चीज़ को मेजर करने के लिए, ठीक। तो वैसे ही इस यूटिलिटी को भी मेजर करने के लिए कुछ टर्म होना चाहिए। यूटिलिटी क्या है? यूटिलिटी भी मेजर ही करती है ना, want satisfying power of a commodity. वो एक बताती है कि एक कमोडिटी कितना सेटिस्फाई कर सकती है, तो वो उसको हम कैसे एक्सप्रेस करेंगे, उसको कुछ, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हमारे पास कुछ यूनिट होनी चाहिए। तो यूटिलिटी को हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं? यूटिल्स में। जैसे कि अभी हमने देखा था एक क्लोथ का एग्जाम्पल, आपको फाइव यूनिट्स का सेटिस्फेक्शन मिल रहा था, मतलब कि आप वन टू टेन के स्केल पे उसे फाइव मार्क्स दे रहे थे। सो, अब आप कैसे बोलेंगे उसको यूटिलिटी, मतलब आप कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच के अंदर पढ़ रहे हैं तो आप उसको कैसे एक्सप्रेस करेंगे? एक क्लोथ है, उसने आपको five utils of utility provide की है, आप उसे ऐसे बोलेंगे। आप ये नहीं बोलेंगे कि मैं वन टू टेन के स्केल पे उसे फिफ्थ रैंक दे रहा हूँ, ये नहीं बोलेंगे। आप बोलेंगे फाइव यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी आपको मिली है। Okay, differs from person to person, place to place and time to time. जो यूटिलिटी है स्टूडेंट्स वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करती है। जैसे कि जो कोई बहुत पढ़ने लिखने वाला बच्चा होगा उसको बुक्स का बहुत शौक होगा, उसको जितनी सेटिस्फेक्शन बुक्स को परचेज करके मिलेगी उतनी ज़रूरी नहीं है कि एक दूसरे पर्सन को जिसे स्पोर्ट्स का शौक है उसे भी उतनी मिले। स्पोर्ट्स का जिसे शौक है उसके लिए जो स्पोर्ट्स टूल्स होंगे, जो बॉल्स होंगी, बैट्स होंगे, उनसे जितना सेटिस्फेक्शन मिल रहा होगा वो ज़्यादा होगा बुक के कंपैरिजन में। तो वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। ज़रूरी नहीं है जो आपका वांट है वो दूसरे का भी वांट है। एक बुक को खरीदने में आपको अगर ट्वेंटी यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी मिल रही है तो ये कोई कंपल्सन नहीं है कि जो दूसरा पर्सन उस बुक, सेम बुक को कंज्यूम करेगा उसे भी ट्वेंटी ही मिले। हो सकता है उसे फोर्टी यूटिल्स की यूटिलिटी प्रोवाइड हो जाए उससे, या फिर हो सकता है उसे सिर्फ टेन यूटिल्स मिले। डिपेंड करता है जिसके जैसे शौक होते हैं, जिसको जो चीज़ पसंद होती है उस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आपको यूटिलिटी कितनी मिलेगी, इसलिए वो person to person differ differ करता है।
प्लेस टू प्लेस हर एक जगह का अलग अलग मज़ा होता है, राइट। आप अगर गर्मी में बैठे हो और आप अगर स्वेटर पहन लोगे तो वो क्या आपको सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करेगा? नहीं करेगा। अगर आप ठंड में हैं एंड आप स्वेटर पहनेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। तो वो प्लेस टू प्लेस डिपेंड करता है। एक आप, आप हिल स्टेशन गए हैं और आपने अगर स्वेटर नहीं पहनी है तो आपको नहीं अच्छा लगेगा ना। आपको चाहिए कि आप वो स्वेटर को पहने, और वही सेम स्वेटर आप किसी डेजर्ट में गए हैं और उसे पहन लें तो आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो वो प्लेस टू प्लेस डिपेंड करती है। वहाँ पे अगर आप हिल स्टेशन गए, वो स्वेटर पहनना आपको कितने यूटिल्स का यूटिलिटी प्रोवाइड कर रही है? 40 यूटिल्स का। आपको बहुत अच्छा लग रहा है स्वेटर को पहन के। वही सेम स्वेटर आप एक डेजर्ट में गए और वहाँ पे आपने पहन ली तो वो आपको कितनी यूटिलिटीज प्रोवाइड कर रही है? माइनस फोर्टी यूटिल्स। मतलब कि बहुत ही खराब लग रहा है हमें, तो ये स्वेटर पहनना है, जितनी जल्दी हो सके इसे उतार के फेंको, ऐसी वाली फीलिंग आ रही है। सो ये प्लेस टू प्लेस डिपेंड करती है। वही सेम वही सेम कमोडिटी, वही सेम पर्सन, मतलब आपको वो सेम कमोडिटी अलग अलग यूटिलिटी प्रोवाइड कर सकती है। From and time to time, हर एक अलग अलग टाइम पे आपकी अलग अलग यूटिलिटी होती है। अभी आपको बहुत प्यास लगी, आप बहुत थर्स्टी फील कर रहे हैं, ओके, सो आपको जो a one glass of water है, जो आप पहली ग्लास ऑफ वाटर पियेंगे, वो आपको मान लीजिए ट्वेंटी यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी प्रोवाइड कर देगी, ओके। बट अभी आपने बहुत सारा पानी पी लिया है, अभी तो पिया था पाँच मिनट पहले ही, चार पाँच ग्लास पानी पी लिया, एक्सेस में ही पी रखा है। अब अगर आपको कोई बोले कि पानी पी लो तो क्या आप पानी पियोगे? नहीं पियोगे। और अगर पी लिया तो वो आपको यूटिलिटीज प्रोवाइड करेंगी? नहीं करेंगी। वो आपकी यूटिलिटी जीरो भी हो सकती है और इवन नेगेटिव भी हो सकती है। सो ये टाइम टू टाइम डिपेंड करती है, इसलिए बोलते हैं कि differs from person to person, place to place and time to time, okay. Utility का dictionary meaning, dictionary meaning students utility का होता है यूजफुलनेस। अगर आप अभी जाके डिक्शनरी में चेक करो यूटिलिटी का मतलब तो वो आपको बताएगा यूजफुलनेस। बट इधर हम देखेंगे कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच में कि utility is not equal to usefulness. Utility को यूजफुलनेस मत समझिएगा। फॉर एग्जाम्पल, जो एक एल्कोहलिक है उसे एल्कोहल बहुत पसंद है, उसे एल्कोहल की हर एक बॉटल, हर एक ग्लास पे बहुत सेटिस्फेक्शन मिलता है, उसको कंज्यूम करके बहुत सेटिस्फेक्शन मिलता है। बट क्या वो यूजफुल है? नहीं, वो यूजफुल नहीं है। वो हेल्थ पे बहुत बुरा इफेक्ट करती है। सो वो यूजफुल नहीं है, बट यूटिलिटी तो प्रोवाइड कर रहा है ना। सो, इसलिए बोलते हैं utility is not equal to usefulness.
कोई स्मोकर है, उसे सिगरेट बहुत पसंद है, सिगरेट बहुत ख़राब होती है हेल्थ के लिए, बट स्टिल उसे तो यूटिलिटी प्रोवाइड हो रही है, उसे तो बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सेटिस्फाइड है वो। सो, वो utility is not equal to usefulness, वो सिगरेट यूजफुल नहीं है, वो काम की नहीं है, उसे नहीं कंज्यूम करना चाहिए। सो, आप लोग इस चीज़ में कभी भी कंफ्यूज मत होना कि यूटिलिटी का मतलब यूजफुलनेस होता है, बिल्कुल नहीं होता है। होता है बट Economics में नहीं होता है। कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच में यूटिलिटी का मतलब नहीं होता है यूजफुलनेस, ठीक। एग्जाम्पल ऑफ यूटिलिटी, हम एक एग्जाम्पल देखते हैं यूटिलिटी का कि क्या होता है utility. Suppose you have just eaten an ice cream and a chocolate. आपने एक आइसक्रीम और एक चॉकलेट खाई, दोनों at the same time, okay. You assign 20 utils as utility derive from ice cream. Ice cream को आपने 20 यूटिल्स दिए, ठीक। आपने एक अज्यूम किया, आपसे पूछा गया कि आपको आइसक्रीम कैसी लगी, तो आपने बोल दिया अच्छी थी। तो आपसे बोला गया कि नहीं, आप कुछ उसे नंबर डिफाइन कर दीजिए, तो आपने बोला ओके मुझे 20 यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी मिली है एक आइसक्रीम को कंज्यूम करके। सो, आपने 20 यूटिल्स डिफाइन कर दिए आइसक्रीम के लिए। Now the question is how many utils we assign to chocolate. अब क्वेश्चन आता है कि आप चॉकलेट को कितनी यूटिल्स देंगे। नाउ अब डिपेंड करता है, अगर आपको आइसक्रीम ज़्यादा अच्छी लगी है चॉकलेट से तो आप चॉकलेट को 20 यूटिल से कम देंगे यूटिल्स, ओके। आप बोलेंगे कि मुझे 10 यूटिल्स ऑफ अच्छी लगी चॉकलेट या फिर 15 यूटिल्स अच्छी लगी। इफ आपको आइसक्रीम से ज़्यादा अच्छी लगी है चॉकलेट तो आप चॉकलेट को 20 से ज़्यादा यूटिल्स प्रोवाइड करेंगे। आप उसे 25 कर सकते हैं, 30 कर सकते हैं, 35 कर सकते हैं, कितना भी कर सकते हैं जितना आपका मन हो। सो, ये डिफाइन करेगा कि आपको क्या चीज़ अच्छी लगी, okay. If you like the chocolate less, अगर आपको चॉकलेट कम पसंद आई, then you may assign utils less than 20, ठीक है। If you like the chocolate more, आपको चॉकलेट ज़्यादा पसंद आई आइसक्रीम से, so you would give it a number greater than 20, fine. Suppose you assign 10 units to the chocolate, then it can be concluded that you like ice cream twice as much as you liked chocolate. अगर आपने 10 यूटिल्स असाइन कर दिए चॉकलेट को, तो ये चीज़ हमें दिख रही है ना कि 10 आपको आपने चॉकलेट को दिए एंड 20 आपने आइसक्रीम को दिए, सो 10 का ट्वाइस हुआ 20, मतलब कि चॉकलेट आपको जितनी पसंद आई उसकी डबल आपको पसंद आई आइसक्रीम। आप इसका उल्टा भी कर सकते हैं, इफ आपको अगर चॉकलेट ज़्यादा अच्छी लगी हो तो आप 20 यूटिल से ज़्यादा यूटिल्स प्रोवाइड कर सकते हैं आपकी चॉकलेट्स को, ओके। सो इस वे से हम थोड़ी डिफाइन कर सकते हैं कि यूटिलिटी कैसे एक्सप्रेस की जाती है, यूटिलिटी क्या होती है, फाइन।
Now utility को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, मतलब यूटिलिटी के दो टाइप्स हैं, total utility and marginal utility. अब देखते हैं कि टोटल यूटिलिटी और मार्जिनल यूटिलिटी क्या होते हैं। Total utility refers to the total satisfaction obtained from all the possible units of a commodity. Total satisfaction जो ऑब्टेन हुआ है एक कंज्यूमर को सारे possible units of a commodity को कंज्यूम करने के बाद, उसे हम टोटल यूटिलिटी कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं, हमारे पास आइसक्रीम है, हमारे पास आइसक्रीम है, आपने उसकी फाइव यूनिट्स कंज्यूम की, okay, one two three four and five, five units आपने उसकी कंज्यूम की है। जब आपने फर्स्ट यूनिट कंज्यूम की तो आपको कितनी यूटिलिटी मिली? ट्वेंटी यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी मिली, ओके। ये हम मान रहे हैं, एक हाइपोथेटिकल डेटा है जो हम मान रहे हैं, ओके। फर्स्ट में आपको ट्वेंटी यूटिल्स मिली, मान लीजिए सेकेंड में आपको एटीन मिली, देन थर्ड में आपको सिक्सटीन यूटिल्स प्रोवाइड हुई, डिराइव हुई आपको, देन आपको फिफ्टीन एंड then ten, fifth, जब आपने फिफ्थ आइसक्रीम को कंज्यूम किया तो आपको सिर्फ टेन यूटिल्स ही डिराइव हुई। तो अब हमारी टोटल यूटिलिटी क्या होगी? इन सब का सबमिशन, इन सबको ऐड कर देंगे तो हमें हमारी टोटल यूटिलिटी मिल जाएगी कि एक टोटल यूटिलिटी हमें आइसक्रीम से कितनी डिराइव हुई है, okay. So total utility is U one T U N is equals to U one plus U two plus U three till U nth. अब ये T U, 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 T U और यू क्या होते हैं? T U N total utility from N units of the given commodity. T U N बताती है कि कितनी टोटल यूटिलिटी है एक कमोडिटी को कंज्यूम करने से कितनी मिली है हमें, okay. U A, U one plus U two plus U three हमें क्या बताती है? Utility from first, second, third and nth unit of the commodity. कितने यूनिट्स, कितनी यूटिलिटी मिली हमें फर्स्ट कंजम्पशन करने में, फर्स्ट यूनिट कंजम्पशन करने में, second time and third time and till जब, जब तक उसका कंजम्पशन चल रहा है तब तक कितनी यूटिलिटीज हमें मिली है, ये डिफाइन, ये इसे हम एक्सप्रेस करते हैं U one, U two, U three में। And N is number of units consumed. ये जो एन है, ये जो एन है, ये नंबर ऑफ यूनिट्स कंज्यूम्ड, मतलब कि फाइव, सिक्स, टेन कितने आप कंज्यूम कर रहे हैं लास्ट नंबर तक, उसे हम एन कहते हैं। सो टी यू को कैसे कैलकुलेट करते हैं स्टूडेंट्स? जितनी भी यूटिलिटीज मिली है हमें उन सबको ऐड कर दो तो हमें टी यू मिल जाएगा, that is our total utility, ठीक।
अब ये देखिए हमारे पास एक टोटल यूटिलिटी का शेड्यूल। हमने आइसक्रीम कंज्यूम की है सिक्स यूनिट्स की, हमें जो यूटिलिटी डिराइव हुई है वो फर्स्ट यूनिट को कंज्यूम करने के लिए twenty, then sixteen, ten, four, zero and जब हमने सिक्स्थ यूनिट कंज्यूम की तो हमारी यूटिलिटी माइनस में चली गई, मतलब हमें पसंद ही नहीं आ रहा है आइसक्रीम को कंज्यूम करना कि कब तक आइसक्रीम कंज्यूम करें, एक कर ली, दो कर ली, तीन खा ली, चार खा ली, कब तक खाएं, तो वो नेगेटिव में चली गई है। ओके, सो अब टोटल यूटिलिटी क्या होगी? जब हमने फर्स्ट यूनिट कंज्यूम किया था तो हमारी यूटिलिटी हमें कितनी डिराइव हुई थी? ट्वेंटी, तो हमें ट्वेंटी लिख दिया है, हमारी टोटल यूटिलिटी ट्वेंटी है। अब जब सेकेंड यूनिट पे आए, मतलब हमने दो यूनिट्स अभी कंज्यूम कर लिए हैं, अब हमें फर्स्ट का भी ऐड करना है एंड सेकेंड का भी ऐड करना है। फर्स्ट का था ट्वेंटी, सेकेंड का था sixteen, twenty plus sixteen will give you thirty six, ठीक, ट्वेंटी प्लस सिक्सटीन करा हमने तो हमें मिला थर्टी सिक्स। हमने दो यूनिट्स कंज्यूम किया, हमने ट्वेंटी प्लस सिक्सटीन कर दिया। अब हमारे पास तीसरी यूनिट आई, थर्टी सिक्स यूनिट्स तो अभी तक हमने कंज्यूम कर लिए थे, अब हम थर्टी सिक्स प्लस टेन करेंगे तो हमें फोर्टी सिक्स मिलेगा। इसे स्टूडेंट्स आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि ये जो इस साइड है आपका उसको सिक्सटीन में प्लस करा तो थर्टी सिक्स मिला, देन थर्टी सिक्स को टेन में प्लस करा तो फोर्टी सिक्स मिला, और ये भी कर सकते हैं twenty plus sixteen thirty six, twenty plus sixteen plus ten will give you forty six, twenty plus sixteen plus ten plus four will give you fifty. ये भी आप कर सकते हैं, बट इजी क्या होगा कि आपके जो टोटल यूटिलिटी वाली कॉलम में जो नंबर्स दिए हैं आप उसे ऐड कर दें यूटिलिटी डिराइव्ड में, तो आपको एडिशन कम करना पड़ेगा। आपने ट्वेंटी को सिक्सटीन में ऐड किया, आपको मिल गया थर्टी सिक्स, देन थर्टी सिक्स को टेन में ऐड किया, आपको मिल गया फोर्टी सिक्स। जब आपने फोर्थ यूनिट कंज्यूम किया तो आपको और चार यूनिट्स की और चार यूटिल्स की यूटिलिटी डिराइव हुई, तो आपने फोर्टी सिक्स में फोर को ऐड किया, वो आपको मिल गया फिफ्टी, एंड देन सेम फिफ्टी को जीरो में ऐड किया, हमें कुछ यूटिलिटी मिली ही नहीं ना, तो सिक्सटी में ऐड किया तो वो फिफ्टी का फिफ्टी था। एंड फिफ्टी के बाद में जब हमने सिक्स्थ यूनिट कंज्यूम किया तो हमारी यूटिलिटी नेगेटिव में चली गई, दैट इज माइनस सिक्स। तो वो minus six, fifty plus minus six, ये वाली इक्वेशन आ गई अब हमारे पास, फिफ्टी प्लस माइनस सिक्स। आप सभी को पता होगा कि plus minus will give you minus, so fifty minus six will give you forty four. Okay, so हमारी जो टोटल यूटिलिटी है वो क्या होंगी, ये हमारी टोटल यूटिलिटी है। Fine, total utility six six units को कंज्यूम करने पे कितनी मिली? इफ हमें बोलते हैं कि टोटल यूटिलिटी सिक्स यूनिट्स को कंज्यूम करने पर कितनी मिली, सो वी विल से कि हमें forty four utils of utility derive हुई है आइसक्रीम के सिक्स यूनिट्स को कंज्यूम करने पर।
ठीक, टोटल यूटिलिटी क्लियर है? जितनी भी यूटिलिटीज मिलती हैं हम सबको ऐड कर देते हैं तो हमारी टोटल यूटिलिटी निकल जाती है। Then comes marginal utility. अब मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है? मार्जिनल यूटिलिटी हम उसे बोलते हैं, utility is the additional utility derived from consumption of one more unit of the given commodity. एक और यूनिट को कंज्यूम करने पर जो यूटिलिटी मिलती है हम उसे मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। ओके, जैसे कि हम वापस टोटल यूटिलिटी वाले शेड्यूल को देखते हैं। पहले पहले हम समझते हैं कि मार्जिनल यूटिलिटी क्या होता है। हमें फर्स्ट यूनिट में मिली थी ट्वेंटी, सेकेंड यूनिट में मिली सिक्सटीन। कितनी एडिशन हुई? सेकेंड यूनिट में हमें कितना मिला? सिक्सटीन यूटिल्स मिली। कितनी एडिशन हुई हमारी यूटिलिटी में? सिक्सटीन यूनिट्स का एडिशन हुआ, राइट? सिक्सटीन यूनिट्स का कैसे हुआ? क्वेश्चन होगा, सिक्सटीन यूनिट्स का कैसे हुआ? तो देखो स्टूडेंट्स, फर्स्ट यूनिट जब मैंने कंज्यूम किया था, जब first unit of ice cream consume किया गया था तो ट्वेंटी यूटिल्स हमें प्रोवाइड हुए थे, फाइन। जब हमने सेकेंड यूनिट को कंज्यूम किया तो हमें सिक्सटीन यूटिल्स प्रोवाइड हुए, सिक्सटीन यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी मिली हमें सेकेंड को कंज्यूम करने पर। तो ये जो सिक्सटीन यूटिल्स हैं ये हमारा एडिशन है, ये हमारा एडिशन है ना। सेकेंड यूनिट एक और यूनिट को कंज्यूम करने पे कितना एडिशन मिल रहा है? सिक्सटीन यूनिट्स का एडिशन मिल रहा है। सो हमारी जो मार्जिनल यूटिलिटी होगी वो क्या होगी? सिक्सटीन होगी। Then जब मैंने थर्ड यूनिट कंज्यूम किया, थर्ड यूनिट जब कंज्यूम किया मतलब कि एक और यूनिट को जब कंजम्पशन किया तो मुझे कितना एडिशन हुआ यूटिलिटी में? दस यूनिट्स की यूटिलिटी और मिली मुझे। ट्वेंटी सिक्सटीन के अलावा मुझे दस यूनिट्स की यूटिलिटी और मिल रही है, तो मेरी जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो टेन यूनिट्स हो गई। ठीक, तो मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है? Additional utility derived from the consumption of one more unit of the given commodity. Additional utility जो डिराइव होती है एक और यूनिट कंज्यूम करने पर, एक और यूनिट कंज्यूम करने पर जो एडिशनल यूटिलिटी डिराइव होती है हम उसे एडिशनल मार्जिनल यूटिलिटी कहते हैं। मार्जिनल यूटिलिटी का फॉर्मूला देखते हैं, T U N minus T U N minus one. अब एम यू एन क्या होता है? Marginal utility from nth unit, T U N total utility from N units. जो टोटल यूटिलिटी डिराइव हो रही है हमें एन यूनिट्स से। मान लीजिए हमारे पास यूनिट्स कितने हैं, जो एन है उसकी जगह पे हम क्या लिख देते हैं, हमारे पास टोटल टेन यूनिट्स हैं। ओके, तो हमारा जो एन है, number of units of consumption, हमने किसी कमोडिटी की 10 यूनिट्स कंज्यूम किए हैं, तो हमारा जो एन है उसको हमने रिप्लेस कर दिया 10 से। Okay, T U N minus one, total utility from N minus one units. N minus one units क्या होंगे? हमारा एन कितना है? 10 है। 10 minus one will give you 9। Okay, तो क्या बोल रही है हमारी डेफिनेशन? टी यू एन 10 यूनिट को कंज्यूम करने पर जो टोटल यूटिलिटी है, जो 10 यूनिट को कंज्यूम करने पर टोटल यूटिलिटी है minus T U N minus one, nine units को कंज्यूम करने में जो यूटिलिटी, टोटल यूटिलिटी मिल रही है, उन दोनों को हम माइनस कर दें तो हमें मार्जिनल यूटिलिटी मिल जाएगी। ओके, इसे हम और अच्छे से समझते हैं विद इन शेड्यूल एक एग्जाम्पल के साथ, बिकॉज अभी कंफ्यूजन होगा कि कैसे टी यू को माइनस करना है, कौन से टी यू को माइनस करना है, कैसे एम यू आएगा, तो हम उसे समझते हैं। हमने सेम एग्जाम्पल लिया है, आइसक्रीम कंज्यूम्ड 6 यूनिट्स हमारी आइसक्रीम को, आ, हमने 6 units of ice cream consume किए हैं। हमारी जो टोटल यूटिलिटी है वो कितनी डिराइव हुई? फर्स्ट यूनिट पे 20, then 36, 46, 50, 54, 50 and 44। Okay, so students एक और डिफ-, एक और फॉर्मूला है मार्जिनल यूटिलिटी को कैलकुलेट करने का, change in total utility upon change in number of units. Change in total utility मतलब इन दोनों के बीच का कितना चेंज हुआ, 20 और सिक्स, 36 के बीच का कितना चेंज है, 16 का डिफरेंस है, right, upon change in number of units. Units कितने चेंज हो रहे हैं, एक से दो पे गई, एक यूनिट का चेंज हो रहा है, upon 1 is equals to 16। ये हमारी मार्जिनल यूटिलिटी निकल गई। अब इसे हम, हमारा जो लास्ट वाला फॉर्मूला था T U N, T U N minus T U N minus one, इससे निकालते हैं। ओके, टी यू एन क्या होगा, ये वाला एन नंबर। अभी हम सिर्फ दो कमोडिटी, दो यूनिट्स का देख रहे हैं, इन दोनों यूनिट्स का, नीचे वाले को आप अभी भूल जाइए। ओके, अभी हम सिर्फ ऊपर वाला देखना है, ये दो यूनिट्स का, इन दोनों का। सो, अभी हमने दो यूनिट्स का कंजम्पशन किया है, टी यू एन मतलब कि जो टोटल यूटिलिटी ऑफ सेकेंड, सबसे ज्यादा दो ही, दो ही का कर रहे हैं ना, तो सेकेंड का जो यूटिलिटी हमें प्रोवाइड हो रही है, टोटल यूटिलिटी कितनी है, 36। ओके, 36 minus T U N minus one, N minus one क्या होगा, two minus one, two minus one ही होगा ना। हमारा जो एन है वो अभी तो 2 है क्योंकि हम सिर्फ दो ही यूनिट्स का देख रहे हैं, तो हमारा एन 2 है। So 2 minus 1 will give you 1। So T U of 1 total utility first unit में कितनी मिल रही है, 20 यूटिल्स। सो 36 माइनस 20 हमें क्या देगा, सिक्सटीन। ये हमारी यही मार्जिनल यूटिलिटी है। हमारे पास दो फॉर्मूलेज हैं, हम दोनों में से किसी में से भी निकाल सकते हैं। इधर आप उससे निकाल सकते हो कि 36 माइनस ट्वेंटी कर दिया तो 16 आ गया। सिंपल है, इतना देखने की ज़रूरत नहीं है कि टी यू एन में अब मैं सेकेंड यूनिट लगाऊं, फिर मैं T U N minus one में फर्स्ट यूनिट देखूं, इतना नहीं देखना है हमें। वो एक फॉर्मूला दिया गया है, बट हमें तो सिंपल फॉर्म में देखना है ना, तो हम क्या देखेंगे, 36 माइनस ट्वेंटी कर दो, 16 आ गया। All right, then 46 minus 36 कर दो तो कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। 50 माइनस 46 कर दो, 4 आ जाएगा। 50 माइनस 50 कर दे तो 0 आ गया। एंड 44 माइनस 50 कर दे, 44 माइनस 50 कर दे तो माइनस सिक्स आ गया। उस फॉर्मूले को हमें देखना भी नहीं पड़ा, हमें क्या करना है, जो नीचे वाला नंबर है उसको ऊपर में माइनस कर दो, फिर 46 को 36, फिर 50 को 46, 50 को माइनस 50 एंड 44 माइनस 50। ठीक, तो ये तो हमने इस फॉर्मूले से देख लिया था कि कैसे निकालिए। अब हम इधर से देख लेते हैं T U upon Q, T U upon Q से कैसे निकालते हैं। Total utility upon units consumed, ये टोटल यूटिलिटी है, sorry change in total utility. Change in total utility कितनी होगी, पहले माइनस करो भाई, ठीक, पहले माइनस किया हमने 36 और 20 को, तो हमारे पास निकला 16। देन चेंज इन यूनिट्स कितने हुए, 1 से 2 पे आए हम, मतलब कि एक यूनिट का चेंज हुआ है, तो ये हो गई हमारी 16 अपॉन 1, दैट इज 16। फिर थर्ड यूनिट में 46 अपॉन थर्टी, सॉरी 46 माइनस 36 कितना चेंज हुआ है, 10 यूनिट्स का चेंज हुआ है। 46 माइनस 36 10 होता है ना। एंड 2 से 3 पे गए, कितने यूनिट्स चेंज हुए, 1 unit, so 10 upon 1 will give you 10। Then हम 50 से 46 पे गए, 50 माइनस 46 विल गिव यू 4, ठीक। और 3 से 4 पे गए, एक यूनिट का ही बड़ा है तो 1, 4 upon 1 will give you 4। फिर हम 50 माइनस 50 करें तो 0 आएगा आंसर। 0 अपॉन 4 से 5 पे गए तो 1, 0 upon 1 will give you 0, 0 से कुछ भी डिवाइड करो वो 0 ही होता है। एंड देन 44 माइनस 50, 44 माइनस 50 कितना होगा स्टूडेंट्स, माइनस 6, 44 माइनस 60 माइनस, सॉरी 44 माइनस 50 माइनस 6 होगा। एंड 5 से 6 पे गए तो कितना हुआ, 1 यूनिट।
So minus six upon six will give you minus six. तो हम इस वे से भी टोटल यूटिलिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं, सॉरी मार्जिनल यूटिलिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं। बट ये इतनी और प्रोसीजर क्यों करना, ये divide by one, divide by one, divide by one क्यों लिखना, जब डायरेक्टली हमें पता चल रहा है थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी करो सिक्सटीन मिल जाएगा, फोर्टी सिक्स माइनस थर्टी सिक्स करो टेन मिल गया, फिफ्टी माइनस फोर्टी सिक्स करो फोर मिल गया, फिफ्टी माइनस जीरो करो, सॉरी फिफ्टी माइनस फिफ्टी करो जीरो मिल गया, फोर्टी फोर माइनस फिफ्टी करो माइनस सिक्स मिल गया। ये हमारी मार्जिनल यूटिलिटी दो मिनट में कैलकुलेट कर ली हमने, तो हम क्यों इतना जाए, ठीक है। Now study of consumer behaviour marginal utility approach में हम ये देखेंगे कि उसे ग्राफ में कैसे बनाते हैं। अभी हमने शेड्यूल देखा था, वही आइसक्रीम का शेड्यूल हम ग्राफ में बना देंगे, हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में करेंगे। ओके, यहाँ पे हमने इस वाले ग्राफ में हमें टोटल यूटिलिटी दिख रही है एंड इस वाले ग्राफ में हमें मार्जिनल यूटिलिटी दिख रही है। Okay, so total utility from ice cream यहाँ पे प्लॉट कर दिए हैं ten, twenty, thirty, forty, fifty and यहाँ पे नंबर ऑफ यूनिट्स प्लॉट कर दिए one, two, three, four, five, six. Okay, अब यहाँ पे जो ग्राफ है वो बनाएंगे हम। सबसे पहले हमें यूटिलिटीज कितनी मिल रही है, सिक्सटीन यूनिट्स की। याद है ग्राफ, याद है शेड्यूल? नहीं है, कोई बात नहीं, मैं बताती जा रही हूँ। सिक्सटीन यूटिल्स की। देन सेकेंड पे हमें कितनी मिलेगी, थर्टी। फर्स्ट में हमें ट्वेंटी, फर्स्ट में हमें ट्वेंटी मिली, सेकेंड में हमें थर्टी मिली, फिर ऐसे करके हमें मिलती गई। यहाँ पे आके हमें इस पॉइंट पे सबसे ज़्यादा यूटिलिटी मिली, इस वाले पॉइंट पे। यहाँ पे हमें fifty units, sorry fifty utils of utility मिली। इस पॉइंट के बाद में हमने देखा था फिफ्थ वाले फिफ्थ यूनिट जब हमने कंज्यूम की थी तो हमें फिफ्टी यूटिल्स मिल रही थी। एंड इस पॉइंट के बाद में हमने देखा था कि जो यूटिलिटी है, टोटल यूटिलिटी, वो डिक्रीज हो गई, वो फिफ्टी से फोर्टी फोर पे चली गई थी। ये देखिए फिफ्टी से फोर्टी फोर पे चली गई ये यूटिलिटी। यहाँ पे फिफ्थ यूनिट में हमें फोर्टी फोर मिली थी एंड then वो फोर्टी फोर पे चली गई। तो जो फिफ्थ यूनिट है वहां पे हमें सबसे ज्यादा यूटिलिटी मिल रही है। तो ये जो पॉइंट है यहाँ पे हम बोलेंगे this is of maximum TU. यहाँ पे हमारा टीयू उसके मैक्सिमम लेवल पे, इसके बाद में जो टीयू है वो डिक्रीज होता जा रहा है, इसके बाद में टीयू डिक्रीज हो रहा है। एंड अगर हमने कंजम्पशन कंटिन्यू रखा ये इसके नेगेटिव होने के बाद भी, तो ये और ज्यादा फॉल होता जाएगा, ये वापस नहीं बढ़ेगा, क्योंकि हम एक आइसक्रीम को कब तक कंज्यूम करेंगे। एक टाइम के बाद में आप बोल दोगे बस हम मुझे आइसक्रीम नहीं खानी, बहुत हो गया। सो ये हमारा टीयू डिक्रीज होने लगेगा उसके मैक्सिमम पॉइंट के बाद में।
नाउ हम देखते हैं marginal utility of ice cream, उसको हमने कैसे प्लॉट किया है। वही सेम चीज जो इधर ली थी, इधर मार्जिनल यूटिलिटी ली हमने वाई एक्सिस पे and units of ice cream लिए हमने एक्स एक्सिस पे, हमने प्लॉट कर दिए, जो हमारी मार्जिनल यूटिलिटी थी वो हमने कर दी। अब आपने देखा था स्टूडेंट्स जो 50 था, जब आपकी टोटल यूटिलिटी उसके मैक्सिमम पर थी तो आपकी जो मार्जिनल यूटिलिटी थी वो जीरो थी, राइट। इससे हम क्या बोल सकते हैं कि जब आपकी टीयू उसके मैक्सिमम पर रहेगी तो आपकी एमयू जीरो रहेगी, ओके। एंड इसके बाद में एक और चीज देखी कि जीरो के बाद में एमयू जो है वो नेगेटिव हो गई है एंड जो टीयू है वो डिक्रीज हो रही है, फाइन। तो ये एक और चीज हम निकाल सकते हैं कि जब टीयू फॉल होने लगेगी तो आपकी जो एमयू है वो नेगेटिव हो जाएगी। ये हम दो रिलेशंस प्लॉट कर सकते हैं। When MU is at its maximum, sorry, when TU is at its maximum, MU becomes zero. ये हमने देखा ही है, MU maximum पे है, TU zero पे है। एंड जब MU, जब TU आपका 44 मतलब कि 50 से कम हो गया, डिक्रीज होने लगा, तो जो आपका MU है वो नेगेटिव हो गया, फाइन। तो ये रिलेशन हम यहाँ से बता सकते हैं। अब इसे हम देखते हैं अपने ग्राफ पर, इसे हम अपने ग्राफ पर देखते हैं। यहाँ पे जब MU उसके मैक्सिमम पे था, कब था? फिफ्थ यूनिट पे इसके मैक्सिमम पे था MU। अब इसी फिफ्थ यूनिट पे, I am so sorry, fifth unit पे TU उसके मैक्सिमम पर था एंड MU में हम क्या देखेंगे कि जो फिफ्थ यूनिट है उस पे जो हमारा MU है वो जीरो है, ये जीरो है हमारा MU। ये रिलेशन अभी हम शेड्यूल में देख के आए, जब TU maximum पर है तो हमारा जो MU है वो जीरो होगा, राइट। तो हमारा MU zero है। Then इसके बाद में ये TU जो है वो डिक्रीज हो रहा है, फिफ्थ यूनिट के बाद में TU decrease होने लगा। सो फिफ्थ यूनिट के बाद में जो हमारा MU है वो नेगेटिव में चला गया। ये भी अभी हम देख के आए कि जब TU decrease होगा, जब TU fall करेगा तो जो MU है वो नेगेटिव हो जाएगा। ये हमने देखा कि MU हमारा नेगेटिव हो गया है, फाइन। तो ये रिलेशन हम इस ग्राफ से बहुत इजीली बता सकते हैं कि जब MU उसके मैक्सिमम पर है फिफ्थ यूनिट पर, तो TU उसके जीरो पर है फिफ्थ यूनिट पर, एंड जब MU, जब TU fall होने लगा तो MU negative में चला गया, ओके।
Relationship between TU and MU. Relationship क्या है टीयू और एमयू के, अभी तो हमने देखे थे, वही चीज हम वापस से पढ़ते हैं। Okay, TU increases as long as MU is positive but at a diminishing rate. MU fifth unit तक पॉजिटिव है स्टूडेंट्स, ऑलराइट। हम देख रहे हैं कि टीयू इंक्रीज हो रहा है उसके फिफ्थ यूनिट तक, फिफ्थ यूनिट तक ही इंक्रीज हो रहा है ना, यहाँ तक, ये इसका फिफ्थ यूनिट है, इसके बाद में तो ये डिक्रीज हो रहा है, ठीक। और एमयू कब तक पॉजिटिव है, उसके फिफ्थ यूनिट तक ही पॉजिटिव है एमयू भी, उसके बाद में एमयू डिक्रीज हो रहा है। So TU is, TU increases as long as MU is positive, fine. When MU reaches its maximum, sorry, when TU reaches its maximum, MU becomes zero. This is known as point of satiety. जब हमारा जो टीयू है वो इसके मैक्सिमम पॉइंट पे, मैक्सिमम पॉइंट फिफ्थ यूनिट पे पहुंचा, तो जो हमारा एमयू है वो जीरो पे पहुंच गया। ये सेम फिफ्थ यूनिट पर इधर मैक्सिमम था टीयू, उधर एमयू जीरो पर पहुंच गया। इस पॉइंट को हम पॉइंट ऑफ सेटाइटी कहते हैं। ओके, ये हमें याद रखना है, this is known as point of satiety. Point of satiety क्या होता है? Defined as the point when the marginal utility of any activity is zero. From this point marginal utility actually turns negative. Point of satiety उस पॉइंट को कहते हैं जहां पर जो हमारी मार्जिनल यूटिलिटी होती है किसी भी प्रोडक्शन से, किसी भी एक्टिविटी से, किसी भी कंजम्पशन से, वो जीरो हो जाए और उसके बाद में क्या होता है, जीरो होने के बाद में वो नेगेटिव में टर्न हो जाती है। इधर ये जीरो हुई हमारी एमयू एंड उसके बाद में वो नेगेटिव में चली गई, राइट। तो इस, इस पॉइंट को हम पॉइंट ऑफ सेटाइटी कहेंगे। This is known as point of satiety, okay? And reflects that point when the total utility has been maximum. जब टोटल यूटिलिटी उसकी मैक्सिमम पर होती है, जो उसका मैक्सिमम लेवल रहता है टोटल यूटिलिटी का, उस पॉइंट को हम पॉइंट ऑफ सेटाइटी कहते हैं। From this point utility actually reduces. हमारा जो ये पॉइंट है इसे हम पॉइंट ऑफ सेटाइटी कहेंगे। Alright, this point is known as point of satiety, जहां पे हमारा जो टीयू है वो उसके मैक्सिमम लेवल पे, और इस पॉइंट के बाद में जो हमारा टीयू है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। Okay, so this is known as point of satiety. Clear है?
When consumption is increased beyond the point of satiety, TU starts falling and M as MU is negative. ये चीज अभी हमने देखी, हमारा पॉइंट ऑफ सेटाइटी क्या है स्टूडेंट्स, ये हमारा पॉइंट ऑफ सेटाइटी है। इसके बाद में भी कंजम्पशन चल रहा है, तो हमने क्या देखा कि टीयू डिक्रीज होने लगा, टीयू फॉल हो रहा है, मतलब कि फिफ्थ यूनिट के बाद में टीयू फॉल हो रहा है। एंड पॉइंट ऑफ सेटाइटी, यहाँ पे क्या है पॉइंट ऑफ सेटाइटी, ये वाला पॉइंट ऑफ सेटाइटी है। इसके बाद में भी अगर हमने कंजम्पशन कंज्यूम कंटिन्यू करा है तो क्या हो रहा है, जो हमारा एमयू है वो नेगेटिव हो गया। ठीक, बहुत सिंपल थे जो रिलेशनशिप्स थे बिटवीन टीयू एंड एमयू। हमने देखा ये, ये जो चीजें हैं ये तीनों, ये हम बिना इसे पढ़े, बिना याद रखे सिर्फ ग्राफ में देख के बता सकते हैं कि जब टीयू मैक्सिमम पर था तो जो एमयू था वो उसके जीरो पे था, जब टीयू फॉल होने लगा तो जो एमयू है वो नेगेटिव हो गया। ठीक, और जब टीयू उसके मैक्सिमम पर है और एमयू जीरो है, उस पॉइंट को हम पॉइंट ऑफ सेटाइटी कहते हैं। सो स्टूडेंट्स, हमने लास्ट लेक्चर में देखा था कि टीयू क्या होता है, एमयू क्या होता है, मतलब टोटल यूटिलिटी मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है, कार्डिनल अप्रोच क्या होता है। अब हम उसके थोड़े से न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं कि टीयू और एमयू होता क्या है, हम वो देखते हैं कि उन्हें कैसे सॉल्व किया जाता है। Okay, a person's total utility schedule is given below, derive marginal utility. हमारे पास टोटल यूटिलिटी दी हुई है, हमें मार्जिनल यूटिलिटी डिराइव करनी है, हमें मार्जिनल यूटिलिटी मेजर करनी है। मार्जिनल यूटिलिटी का क्या फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स, एक रिकैप करते हैं हम। Marginal utility is equals to total utility of n item minus total utility of n minus one item. Okay, और इसके अलावा एक और फॉर्मूला होता है MU is equals to change in TU upon change in Q. Fine. Change in total utility upon change in units of the commodity consumed. ठीक, ये दो फॉर्मूलेज होते हैं हमें MU कैलकुलेट करने के लिए। अब हमें यूनिट्स दिए हैं, TU दी हुई है। अब हम इसके लिए एक और कॉलम बना लेते हैं MU डिफाइन करने के लिए। Zero units of consumption, zero unit of zero utils of total utility, तो मार्जिनल यूटिलिटी भी जीरो हो गई, कुछ है ही नहीं तो जीरो ही होगा। देन वन यूनिट कंज्यूम किया है, उसके लिए कितनी यूटिलिटी मिल रही है, टेन यूनिट्स मिल रही है।
तो जो मार्जिनल यूटिलिटी होगी वो क्या होगी, 10। कैसे होगी, हम 10 माइनस 0 करें तो वो हमें 10 ही देगा, राइट। अब 10 माइनस 0 क्यों किया हमने, M U N is equals to T U N. T U N क्या होगा हमारा, फर्स्ट यूनिट पर जो यूटिलिटी डिराइव हो रही है, मतलब कि 10 minus T U N minus 1, 1 minus this 0, इधर वाली जो 0 आएगा, ये जो 0 पे जो हमें यूटिलिटी डिराइव हो रही है उसे हम माइनस करेंगे, तो मतलब minus 0 is equals to 10, तो ये 10 आ गया हमारा, ठीक। नाउ हम सेकेंड यूनिट पर गए, एक और यूनिट हमने कंज्यूम किया, 1 से 2 पर गए, 10 से 25 पे चले गए, तो हम क्या करेंगे, 25 माइनस 10, 25 माइनस 10 क्यों किया हमने, एक और यूनिट कंज्यूम किया, टी यू एन बना सेकेंड यूनिट, मतलब कि 25 वाला हमारा टी यू एन बना, minus T U N minus 1, first unit पर कितनी यूटिल्स मिल रही थी, 10 यूटिल्स, तो ये 10 यूटिल्स मिली, 25 minus 10 will give you 15, fine. इसे हम वो दूसरे वाले फॉर्मूले से देखें, M U is equals to change in T U upon change in Q. कितना चेंज हो रहा है, ये 25 है, कितना चेंज हो रहा है भाई, 10 से 25 जा रहे हैं, टी यू 1 से 2 में जाने के लिए कितना चेंज हो रहा है, 15 यूनिट्स का चेंज दिख रहा है हमें। और कितनी कमोडिटीज, कितनी क्वांटिटीज चेंज हो रही है, 1 यूनिट, तो 15 अपॉन 1 हो गया, दैट इज 15, ठीक। नाउ 25 से 38 पर गए हम, कितना डिफरेंस है 25 और 38 में, 13 यूनिट्स का डिफरेंस है, ठीक है। 38 से 48 पे गए, कितना डिफरेंस है, 10 यूनिट्स का है। हमने इधर 38 माइनस 25 किया तो हमें 13 मिल गया, 48 माइनस 38 किया तो हमें 10 मिल गया। देन 55 माइनस 48 करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, 8, राइट। हमने यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगाया, M U N is equals to T U N minus T U N minus 1, मतलब कि ये टी यू एन था मेरा थर्ड यूनिट पे टी यू एन क्या हुआ, 38 यूनिट्स माइनस 25 यूनिट्स, हमें मिल गया 13। देन 48 माइनस 38 10। इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें बार-बार ये फॉर्मूला लिखने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इस फॉर्मूले में एक्सप्रेस करने की ज़रूरत है। मतलब जब मैंने वन फर्स्ट यूनिट का निकाला, सेकेंड यूनिट का निकाला, थर्ड यूनिट का निकाला, तो हर एक यूनिट में मुझे ऐसे लिखने की ज़रूरत नहीं है कि 25 minus 10 is equals to 15, तो चलो ठीक है 15 इधर लिख देते हैं। फिर 38 आया तो 38 माइनस, माइनस 25 तो थर्टीन आ रहा है, तो इस थर्टीन को इधर लिख देते हैं। ऐसे करने की ज़रूरत नहीं है, हमें बहुत नॉर्मल सी चीज़ें दिखाई दे रहा है। हमें कैसे कैलकुलेट करना है, जो ये नंबर है इससे हमें पुराने वाले को माइनस करना है, तो हमें ये मिल जाएगा। टेन माइनस जीरो किया तो टेन मिल गया, ट्वेंटी फाइव माइनस टेन किया फिफ्टीन मिल गया, थर्टी एट माइनस ट्वेंटी फाइव किया थर्टीन मिल गया, फोर्टी एट माइनस थर्टी एट किया टेन मिल गया, फिफ्टी फाइव माइनस फोर्टी एट किया एट मिल गया, राइट। मतलब इसका क्या समरी, क्या कंक्लूजन निकल रहा है, हम फॉर्मूला तो यही यूज कर रहे हैं बिल्कुल प्रॉपरली, लेकिन उस चीज़ को हमें बार-बार ऐसे राइट डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, हम ओरली यहीं पर ही कैलकुलेट करके उसे लिख सकते हैं, ठीक। सो ये था कि हमने एक टीयू शेड्यूल में से एमयू निकाला है, एमयू को डिराइव किया है। क्लियर है? Now a person's MU schedule is given, derive TU. एक पर्सन का एमयू शेड्यूल दिया हुआ है, अब हमें उससे टीयू निकालना है। अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में क्या निकाला था, टीयू निकाला था, एमयू, सॉरी हमने लास्ट क्वेश्चन में एमयू निकाला था, टीयू दिया हुआ था। अब हमें टीयू निकालना है, एमयू दिया हुआ है। अब हमने देखा था कि एमयू का क्या फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स, टीयू को हम उसमें माइनस करते हैं तो हमें एमयू मिल जाता है, राइट। अब हमें टीयू निकालना है, मतलब हमें इसका उल्टा करना है। हमें टीयू निकालना है तो हम क्या करेंगे, एमयू को प्लस कर देंगे, फाइन। सबमिशन ऑफ एमयू, ये जो साइन होता है स्टूडेंट्स इसे हम बोलते हैं सबमिशन। तो अब हमें जब टीयू निकालना है तो हम एमयू को प्लस कर देंगे। ऊपर हम एमयू निकालने के लिए टीयू को माइनस कर रहे थे, अब इधर हम प्लस कर देंगे, ओके। तो हमारा एमयू निकल जाएगा। तो मैं एक टीयू का फॉर्मूला लिख देती हूँ आपके लिए, TU is equals to summation of MU, ठीक है। अब सेम करते हैं अपन, यहाँ पे एक और कॉलम बना लेते हैं टीयू के लिए। सो टीयू है सबमिशन ऑफ एमयू, यहाँ पे तो एमयू कुछ है ही नहीं तो टीयू भी जीरो हो गया, ऑलराइट। अब इसे और ऐड करते हैं हम, टीयू है सबमिशन ऑफ एमयू, इन दोनों को प्लस कर दो, zero plus six six. Then third unit के लिए zero plus six plus four, ये जो तीनों को प्लस करेंगे तब हमारा टीयू निकलेगा for third unit. Summation of all units होता है टीयू के लिए, ओके। सबमिशन हम सारे यूनिट्स को ऐड करेंगे, zero plus six plus four करेंगे तब जाके हमारा थर्ड यूनिट का टोटल यूटिलिटी टेन निकली। देन फोर्थ यूनिट की टोटल यूटिलिटी निकालने के लिए zero plus six plus four plus two that is twelve. इन सबको जब हमने प्लस किया तो हमारे पास टोटल यूटिलिटी निकली ट्वेल्व। ओके, फिफ्थ यूनिट के लिए zero plus six plus four plus two plus zero will give you total utility of fifth unit that is twelve. जब आप इन सबको ऐड करेंगे तो आपको ट्वेल्व ही मिलेगा। फिर जब सिक्स्थ यूनिट की निकालनी है हमें, so zero plus six plus four plus two plus zero plus minus two, right. जब इन सबको ऐड किया जाएगा तो हमें सिक्स्थ यूनिट की यूटिलिटी, टोटल यूटिलिटी मिलेगी जो कि है टेन यूटिल्स, राइट। अब ये थोड़ा लंबा प्रोसेस हो गया कि हर एक को प्लस करो फिर ये आपका टोटल यूटिलिटी निकलेगा। इससे अच्छा है हमने फर्स्ट यूटिल you first unit की निकाली, जीरो निकली, सेकेंड की निकाली, सिक्स आया। अब ये जो सिक्स है इसको ऐड कर दो इस फोर में, so six plus four will give you ten, ten plus two will give you twelve, twelve plus zero will give you twelve and twelve minus two will give you ten. तो ये हमारे लिए इजी है कि जो हमारे पास मिल गया है उसे ऐसे डायगोनल्स में प्लस करते जाओ एंड आपको टी यू मिल जाएगा। इस चीज से कि हम इन सबको प्लस करें ये बहुत लंबी प्रोसेस हो जाएगी। और जो हमारे पास देखो स्टूडेंट्स, ये जो हमारे पास नंबर निकला है ये इन सबको प्लस करके ही तो निकला है, ये इसका इसका इसको प्लस करके ये निकला, तो इसमें सिर्फ हम टू प्लस कर देते हैं तो हमें ये मिल जाएगा। बात वही हुई, बस ये है कि छोटे छोटे नंबर्स को नहीं प्लस करना पड़ रहा है हमें, राइट। सो ये हमारी टोटल यूटिलिटी शेड्यूल बन गया है। अब ठीक है, ये क्वेश्चन तो हो गया, न्यूमेरिकल समझ भी आ गया। अब इसमें हम कुछ, हम इसमें कुछ एक्सप्रेस करते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या दिख रहा है हमें। अब देखिए हमने जो रिलेशन देखा था टी यू और एम यू का, जब टी यू उसके मैक्सिमम पर होता है तो जो एम यू होता है वो जीरो होता है। हो गया, ये इधर डिफाइन कर रहा है बिल्कुल अच्छे से, टी यू उसके मैक्सिमम पर है ट्वेल्व यूटिल्स, एम यू हो गया जीरो। जब टी, जब अपना एम यू जो है वो नेगेटिव हो जाता है, जब वो माइनस में चला जाता है जो, तो टी यू है वो डिक्रीज होने लगता है। ये देखो इधर एम यू माइनस टू है एंड जो टी यू है वो टेन हो गया, वो टेन से, वो ट्वेल्व से टेन पे चला गया, मतलब वो डिक्रीज हो रहा है। फाइन। और इस क्वेश्चन में आप एक और चीज देखिए, मैं आपको बताती हूँ। आपको एम यू दिया हुआ था, आपने टी यू कैलकुलेट कर लिया, आप इसको चेक भी कर सकते हैं आपका टी यू सही है या नहीं। आप टी यू से वापस एम यू को चेक कर लीजिए, राइट। टेन माइनस सिक्स किया तो फोर आ गया, बिल्कुल सही। ट्वेल्व माइनस टेन किया टू आ गया, बिल्कुल सही है, ठीक है। ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व किया जीरो आ गया, परफेक्ट। टेन माइनस ट्वेल्व किया माइनस टू आ गया, इसका मतलब हमने अपना कैलकुलेशन सही किया है, ठीक है। क्लियर है ये क्वेश्चन भी।
बहुत इजी सा क्वेश्चन था। टी यू निकालना है तो सारे एम यू को प्लस करते जाओ, आपका टी यू निकल जाएगा। कैलकुलेट द मिसिंग फिगर्स। अब हमें मिसिंग फिगर्स कैलकुलेट करने हैं। हमारे पास यूनिट्स दिए गए हैं, टी यू दिया है, एम यू दिया है। ओके, अब हमें मिसिंग फिगर्स कैलकुलेट करने हैं। फर्स्ट यूनिट पे सिक्सटीन, फर्स्ट यूनिट पे 16 यूटिल्स ऑफ टोटल यूटिलिटी हमें डिराइव हो रही है। फर्स्ट यूनिट पे हमारी मार्जिनल यूटिलिटी तो कुछ होगी नहीं, क्योंकि इसके पहले का हमें कुछ नहीं पता है ना। एक यूनिट के पहले तो क्या कंजम्पशन हो रहा होगा, कुछ नहीं, तो इसके पहले का हमें कुछ नहीं पता है, तो ये तो डैश ही आएगा। फाइन। अब सेकेंड यूनिट पे हमें जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो 12 दी गई है, मतलब अब हमें मार्जिनल यूटिलिटी दे दी है इन लोगों ने यहाँ तक, एंड इतनी टी यूज हमें कैलकुलेट करने हैं। ऑल राइट, अब ये बताओ स्टूडेंट्स की जो हमारी, अ, वो होती है टी यू होती है, उसे हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? Summation of M U, right. हमने ये देखा था कि टी यू से एम यू निकालना है अगर हमें, इसे ऐसे डायगोनल्स में प्लस करते जाओ और इधर लिखो, फिर जो इधर आएगा उसको इधर प्लस करो और इधर लिखो, इधर जो आएगा उसे इस, इधर प्लस करो एंड इधर लिखो। ये चीज़ हमने देखी थी लास्ट क्वेश्चन में अपने। सो 16 प्लस 12 करते हैं अपन, तो अपने को सेकेंड यूनिट की यूटिलिटीज मिल जाएगी, टोटल यूटिलिटीज मिल जाएगी। सो 16 प्लस 12 को ऐड करने पे क्या मिलेगा? 28, राइट। सो सेकेंड यूनिट पे हमें मिल रही है 28 utils of total utility. Okay, अब 28 प्लस 5, 28 प्लस 5 कर देंगे तो 3 units of total utility, 3 units पर टोटल यूटिलिटी पता चल जाएगी हमें। तो कितनी होगी? 33, 33 utils of total utility derive हो रही है 3 यूनिट को कंज्यूम करने पर। देन 33 प्लस 6, 33 प्लस 6 कर दो तो कितनी मिल जाएगी हमें? 33 प्लस 6 कर दिया तो हमें मिल गई 39 यूनिट्स। तो हमारा जो टोटल यूटिलिटी का जो कॉलम था वो तो फुल हो गया, 28, 33, 39 हमें मिल गए हैं। नाउ जो लास्ट कॉलम है ये वाला मार्जिनल यूटिलिटी का, मार्जिनल यूटिलिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं? 40 माइनस 39 कर दो तो हमें मार्जिनल यूटिलिटी मिल जाएगी, दैट इज 1 यूनिट। फाइन। तो ऐसे हमने हमारी टोटल यूटिलिटी को भी कंप्लीट कर दिया एंड मार्जिनल यूटिलिटी को भी कंप्लीट कर दिया। एक क्वेश्चन में हमें दोनों कैलकुलेट करने पड़े, हमने वो करके बता दिए। इधर हमने 16 प्लस 12 किया, 28 मिला, 28 प्लस 5 33, 33 प्लस 6 39, एंड चेक ही करना है, thirty nine plus one forty, तो ये हमारी टोटल यूटिलिटी का शेड्यूल कंप्लीट हो गया एंड हमारी मार्जिनल यूटिलिटी का भी शेड्यूल कंप्लीट हो गया। फाइन, क्लियर है सभी को? बहुत सिंपल सा था, टी यू एम यू कैसे निकालना है। सो स्टूडेंट्स, हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच क्या होता है, उसका क्या मीनिंग होता है। आज हम पढ़ेंगे कि law of diminishing marginal utility क्या होता है। स्टूडेंट्स, जो law of diminishing marginal utility है वो हम कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच के अंडर पढ़ते हैं। देखते हैं वो क्या स्टेट करता है। Law of DMU states that as we consume more and more units of a commodity, the utility derived from each successive unit goes on decreasing. हम जैसे ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट्स कंज्यूम करते हैं किसी भी कमोडिटी के, जो उससे यूटिलिटी डिराइव होती है वो कम होते जाती है। यूटिलिटी आप सभी को पता है क्या होता है, वांट सेटिस्फाइंग पावर। यूटिलिटी को मेजर किया जाता है यूटिल्स में। यूटिलिटी हमें बताती है कि हमें एक गुड को कंज्यूम करके कितना सेटिस्फेक्शन मिला है, ठीक है। तो लॉ ऑफ डीएमयू हमें ये बोलता है कि आप जब ज़्यादा से ज़्यादा एक कमोडिटी को कंज्यूम करते हैं तो जो उससे यूटिलिटी डिराइव होती है वो डिक्रीज होती जाती है। मतलब कि अगर आप बहुत, जैसे कि इस क्वेश्चन, इस एग्जाम्पल में देखते हैं, very thirsty high marginal benefit. ये जो पर्सन है ये अभी बहुत थर्स्टी है, इसे बहुत ज़ोर से प्यास लगी है, तो ये जब पहली ग्लास ऑफ वाटर पिएगा तो उसे बहुत सेटिस्फेक्शन मिलेगा, राइट। मान लीजिए उसे सेटिस्फेक्शन मिला ट्वेंटी यूटिल्स का, क्योंकि वो बहुत प्यास लगी थी, बहुत प्यासा था वो, तो उसे बहुत सारा सेटिस्फेक्शन मिला, ओके। एक ग्लास पी लिया, अब सेकेंड ग्लास, बहुत थर्स्टी था तो एक ग्लास में तो पेट नहीं भरा ना, अभी थोड़ी और पीना है, सो सेकेंड ग्लास पिया उसने। सेकेंड ग्लास पिया पर सेटिस्फेक्शन भी मिला, लेकिन उतना सेटिस्फेक्शन नहीं मिला ना जितना पहली ग्लास पीने में मिला था। जब वो बहुत थर्स्टी था उसे पानी चाहिए ही था। मान लीजिए उसे एटीन यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन मिला, ओके। सेकेंड ग्लास भी उसके लिए सेटिस्फैक्ट्री थी क्योंकि बहुत ज़ोर से प्यास लगी थी, तो एक ग्लास में तो, एक ग्लास पानी में तो काम चलेगा नहीं, तो उसने एक और ग्लास ऑफ वाटर पानी पिया, तो उसे तो भी सेटिस्फेक्शन मिला, बट उतना नहीं मिला जितना पहली बार मिला था, ठीक है। अभी भी उसे थोड़ी प्यास लग रही है, तो उसने सोचा एक और ग्लास पी जाए, एक और ग्लास ऑफ वाटर पिया जाए, तो उसने एक और ग्लास ऑफ वाटर पी ली। अब उसको जो सेटिस्फेक्शन मिला वो उससे भी कम था, जो उसने सेकेंड वाली पी उससे भी कम था, बिकॉज अब उसकी प्यास बुझती जा रही है, तो ठीक है, अब ठीक है पानी पीना है पी लो, ऐसी वाली हो गई है। सो मान लीजिए उसे फिफ्टीन यूटिल्स ऑफ सेटिस्फेक्शन मिला।
अब कोई उसे बोल रहा है कि नहीं आप और पानी पियो, तीन ग्लास तो ऑलरेडी वो पानी पी चुका है, अब फोर्थ ग्लास, थ्री ग्लास में तो हो गया था पानी की यार ठीक है अब तो बहुत हो गया, अब he is not feeling thirsty, अब उसे प्यास भी नहीं लग रही है, तो वो ओके था कि अब ठीक है अब नहीं पीते हैं। बट कोई उससे बहुत जिद कर रहा है कि नहीं आपको पीना है, तो उसने बोला चलो ठीक है आप बोल रहे हो तो मैं एक ग्लास और पी लेता हूँ। अब जब उसने पानी पिया तो उसका बहुत पेट भर गया, उसको लग रहा है ये पानी क्यों पी रहा हूँ मैं, मुझे पानी नहीं पीना है, वो मना कर रहा है। उसको अब जो सेटिस्फेक्शन मिला वो और कम मिला, वो मान लीजिए फिफ्टीन से चला गया एट यूटिल्स पे, अब उसको सिर्फ एट यूटिल्स ऑफ सेटिस्फेक्शन मिला, बहुत रिड्यूस हो गया। उसने चार ग्लास पानी की पी ली। अब किसी ने बोला नहीं नहीं आपको एक और ग्लास पीनी पड़ेगी, एक और ग्लास पानी तो पीना ही पड़ेगा। अब भैया जो वो पीने वाला है वो तो मना कर रहा है, नहीं मुझे नहीं पीना है, मुझे नहीं पीना है, मैंने बहुत सारा पानी पी लिया है, अब मैं पी ही नहीं सकता। फिर भी किसी ने उससे बहुत जिद की, उसे पीना पड़ा। उसने फिफ्थ ग्लास ऑफ वाटर भी पी ली। फिफ्थ ग्लास ऑफ वाटर में उसको ऐसा लग रहा था कि उसका पेट बहुत ज़्यादा भर गया, उसको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है पानी की, फिर भी उसने पी लिया। तो उसको जो सेटिस्फेक्शन मिला वो बहुत कम सेटिस्फेक्शन था। मान लीजिए one one utils of satisfaction मिला उसको, जो फिफ्थ ग्लास थी उसको फिफ्थ ग्लास में सिर्फ एक यूटिल ऑफ सेटिस्फेक्शन मिला। ठीक है, पांच ग्लास पानी पी लिया, पर जो पिलाने वाले हैं, जो पानी दे रहे हैं उसे, वो तो मान ही नहीं रहे। उनने बोला कि और पानी पीजिए आप। सिक्स्थ ग्लास ऑफ वाटर भी उसको पीनी पड़ी। सिक्स्थ ग्लास ऑफ वाटर में उसका बहुत मन भर गया था, उसे बिल्कुल भी पीने की इच्छा नहीं थी, बिल्कुल भी मन नहीं था, फिर भी उसने पिया। तो अब उसे बिल्कुल भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिला। वो बस ये सोच रहा था कि मुझे ये पानी नहीं पीना है, वो बिल्कुल चाह ही नहीं रहा था पानी पीना, तो उसे सेटिस्फेक्शन मिला ही नहीं। तो उसका जो सेटिस्फेक्शन, जो यूटिल्स था, वो नेगेटिव में चला गया। मान लीजिए negative minus two utils of satisfaction मिला फिर उसे। सो, क्या देखा हमने, जब फर्स्ट जब फर्स्ट यूनिट हमने कंज्यूम की थी उस पर्सन ने, तो उसको ट्वेंटी यूटिल्स मिला था, फिर उसको एटीन यूटिल्स मिला था, फिर उसको फिफ्टीन, एट, वन, टू, जैसे जैसे उस कमोडिटी की यूनिट्स बढ़ती जा रही है वैसे वैसे जो यूटिलिटी डिराइव हो रही है वो डिक्रीज होती जा रही है। सो, यही हमारा लॉ बोलता है कि as more and more units of a commodity are consumed, the utility derived from each successive unit goes on decreasing. जो यूटिलिटी डिराइव होती है वो डिक्रीज होते जाती है जब ज़्यादा से ज़्यादा एक कमोडिटी का कंजम्पशन किया जाता है तो। ठीक, now law of diminishing marginal utility का हम एक और एग्जाम्पल देखते हैं।
फर्स्ट यूनिट ऑफ बर्गर खाया भाई किसी ने। Eating the first burger gives the consumer a lot of satisfaction. बहुत भूख लगी थी, बहुत मन भी था, एक बर्गर खा लिया, बहुत सेटिस्फैक्शन मिला, बहुत, ठीक है। फिर जब सेकेंड बर्गर खाया, अब भूख तो यार ठीक हो रही थी मेरी फर्स्ट यूनिट में ही। फर्स्ट यूनिट जब खाया था तब भी मेरी भूख ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी थी, बट क्योंकि अब मेरे फ्रेंड का बहुत मन था, उसने बोला कि नहीं एक और यूनिट ऑफ बर्गर खानी पड़ेगी, तो ठीक है एक और बर्गर खा लेते हैं, कोई बात नहीं, एक और बर्गर खाया। अब ज़्यादा भूख तो थी नहीं, ज़्यादा मन भी नहीं था, वो तो बस उसका मन रखने के लिए उसने इतना बोला है तो इसलिए खा लेते हैं, ये सोच के खा रहे हैं। तो जो यूटिलिटी डिराइव हुई वो डिक्रीज हो गई। Second, eating a second burger will not give as much extra satisfaction as the first did. First में हमें यहाँ तक यूटिलिटी डिराइव हो रही थी, सेकेंड में वो यहाँ पहुँच गई, ठीक। सेकेंड खा लिया। अब कोई एक और फ्रेंड आया, उसने बोला कि नहीं अब मेरे साथ भी एक बर्गर खाना पड़ेगा। अब दो बर्गर तो ऑलरेडी खा चुके हैं, अब तो बर्गर की जगह ही नहीं बची है, पेट एकदम फुल हो गया है। फिर भी अब वो आया है, उसने बोला है कि नहीं खाना पड़ेगा, खाना पड़ेगा, एकदम उसने जिद कर ली, तो अब उसके साथ भी खाना पड़ेगा एक बर्गर और, एक और बर्गर लिया। अब जो यूटिलिटी थी वो और डिक्रीज हो गई, अभी तो यहाँ पे थी, अब वो यहाँ पहुँच गई। तो ये क्या स्टेट कर रहा है कि जैसे यूनिट्स इंक्रीज होते जा रहे हैं किसी एक पर्टिकुलर कमोडिटी के, जो यूटिलिटी है वो डिक्रीज होते जा रही है, ये हमारी जो यूटिलिटी डिराइव हो रही है वो डिक्रीज होती जा रही है। एंड हमारा लॉ ऑफ डीएमयू यही बोलता है कि जब ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट्स आपकी कंज्यूम करते हो आप किसी भी प्रोडक्ट की, तो जो यूटिलिटी है वो डिक्रीज होते जाती है, ठीक। Law was given by German economist H. H. Gossen, also known as Gossen's first law of consumption. जो law of diminishing marginal utility है वो एक German economist H. H. Gossen ने दिया था, और इसलिए ये Gossen's first law of consumption के नाम से भी जाना जाता है। लॉ ऑफ डीएमयू मतलब law of diminishing marginal utility को हम Gossen's first law of consumption भी बोल सकते हैं। Also known as fundamental law of satisfaction, law of DMU को हम फंडामेंटल लॉ ऑफ सेटिस्फैक्शन भी बोल सकते हैं, या फिर फंडामेंटल साइकोलॉजिकल लॉ। ये उसके तीन नेम और हैं, Gossen's first law of consumption, fundamental law of satisfaction, fundamental psychological law. किसके? Law of diminishing marginal utility के। बट जो सबसे ज़्यादा फेमस नेम है वो आपको लॉ ऑफ डीएमयू मतलब law of diminishing marginal utility ही मिलेगा सब, सभी जगह पर।
Now assumptions of law of DMU. Students, कोई भी लॉ होता है तो उसके अजम्पशन ज़रूर होते हैं। कुछ चीज़ें होती है जिसे हमें मानना पड़ता है कि ये ऐसा ही है तभी वो लॉ सही होगा। ऐसा कोई भी लॉ नहीं होता है जिसके कोई अजम्पशन नहीं होते हैं। तो वैसे ही लॉ ऑफ डीएमयू के भी कुछ अजम्पशंस हैं, मतलब ये चीज़ें सही नहीं होंगी शायद, पर ये चीज़ें हमें माननी होगी। ओके, सो हम देखते हैं क्या होता है। Cardinal measurement of utility. Cardinal का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? हमें पता है सभी को, कार्डिनल का मतलब होता है किसी भी आइटम को एक्सप्रेस करना नंबर्स में, उसे हम कार्डिनल कहते हैं। Cardinal measurement of utility, law of DMU ये बोलता है कि जो यूटिलिटी है उसको हम नंबर्स में डिफाइन कर सकते हैं। ये चीज हमें माननी है और ये ऐसा ही होता है, ये हमें मानना है, ठीक है। So satisfaction measured in quantitative terms such as 1 2 3, जो हमारा सेटिस्फैक्शन है उसको हम मेजर कर सकते हैं क्वांटिटेटिव टर्म्स में, मतलब नंबर्स में, जैसे कि 1 2 3। Consumption of reasonable quantity, consumption of right quantity of the commodity. एक रीजनेबल क्वांटिटी में कंजम्पशन करना है हमें। जैसे कि अब कोई किसी को पानी पीना है तो वो एक ग्लास ऑफ वाटर पिएगा, एक स्पून फुल ऑफ वाटर थोड़ी ना पिएगा। स्पून से कौन वाटर पीता है? अगर स्पून से आप पानी पिएंगे तो हर एक स्पून जब आपका बढ़ता जाएगा तो आपका, अ, यूटिलिटी ज़्यादा होती जाएगी, आपको और चाहिए होगा कि और पिलाओ मुझे, और एक स्पून और एक स्पून, ऐसे करेंगे। बट जो लॉ ऑफ डीएमयू वो क्या बोलेगा कि जो रीजनेबल क्वांटिटी है उसमें कंजम्पशन होना चाहिए। जैसे कि पानी है तो पानी को ग्लास से कंज्यूम करना है, स्पून्स में कंज्यूम नहीं करना है। Okay, continuous consumption, consumption done on continuous basis. हमारा जो लॉ ऑफ डीएमयू है वो ये बोलता है कि जो कंजम्पशन है वो कंटिन्यूअस बेसिस पे होना चाहिए। मतलब कि ये नहीं होना चाहिए कि आपके पास आइसक्रीम है, 5 आइसक्रीम्स हैं आपके पास, आपने एक आइसक्रीम सुबह खाई, देन एक आइसक्रीम आपने दिन में खाई, एक शाम को खाई, एक रात को खाई, एक नेक्स्ट डे खाई। ऐसा कंजम्पशन आप नहीं करेंगे। अगर लॉ ऑफ डीएमयू ये बोलता है आपके पास 5 आइसक्रीम है, पाँचों आइसक्रीम आपको वन आफ्टर दी अदर खानी है। अभी आपने एक खाई है, वो एक खत्म हुई, आपने दूसरी भी खानी है, दूसरी खत्म होगी फिर आपको तीसरी खानी है। सो ये जो कंजम्पशन है वो कंटिन्यूस बेसिस पर चलना चाहिए, ये बोलता है हमारा लॉ ऑफ डीएमयू। अगर कंटिन्यूस बेसिस पे नहीं चलेगा स्टूडेंट्स तो क्या होगा? उससे ये होगा कि हो सकता है कि जो फर्स्ट यूनिट में आपको यूटिलिटीज डिराइव हुई है उससे ज़्यादा यूटिलिटी आपको सेकेंड यूनिट में डिराइव हो जाए। पर हमारा लॉ ऑफ डीएमयू क्या बोलता है कि जब आप कंजम्पशन बढ़ाते हैं तो आपकी यूटिलिटीज कम होते जाती है, right. No change in quantity, quality of the commodity remains same. Students ये है नो चेंज इन क्वालिटी।
जो क्वालिटी है वो सेम रहनी चाहिए प्रोडक्ट की। एज if आपके पास पांच आइसक्रीम है तो वो पांचों आइसक्रीम की जो क्वालिटी है वो सेम होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपकी जो फर्स्ट आइसक्रीम थी वो थी बिना नट्स के एंड जो सेकेंड आइसक्रीम है वो नट्स के साथ में। हो सकता है कि आपको जो सेकेंड आइसक्रीम है वो नट्स के साथ वाली वो ज़्यादा सेटिस्फेक्शन दे, वो आपको ज़्यादा अच्छी लगी हो, तो इसके कारण हमारा जो लॉ है वो झूठा हो जाएगा, वो फॉल्स हो जाएगा, उसमें ट्रू कुछ भी नहीं रहेगा। इसलिए ये माना जाता है कि जो क्वालिटी ऑफ अ कमोडिटी है वो सेम रहेगी, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। जैसा आपने फर्स्ट प्रोडक्ट यूज किया था जिस क्वालिटी का, उसी क्वालिटी का आपका सेकेंड प्रोडक्ट भी होगा। Okay, rational consumer, consumer who can measure, calculate and compare the utility of different commodities. एक रैशनल कंज्यूमर होना चाहिए। रैशनल कंज्यूमर कौन होता है? रैशनल कंज्यूमर वो कंज्यूमर होगा जो कि मेजर कर सकता है, कैलकुलेट कर सकता है और कंपेयर कर सकता है यूटिलिटीज ऑफ डिफरेंट कमोडिटीज। अगर एक कोई कंज्यूमर है जो कि इनडिफरेंट है कि उसे कमोडिटी ए भी उतनी पसंद है, कमोडिटी बी भी उतनी पसंद है, दोनों को कंज्यूम करके जो उसको यूटिलिटी डिराइव हो रही है वो भी बिल्कुल बराबर है, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। इसमें हमारा जो लॉ ऑफ डीएमयू है वो सही नहीं होगा। एक रैशनल कंज्यूमर वो होना चाहिए जिसे दोनों गुड्स में डिफरेंसेस पता हो, जिसे दोनों गुड्स की यूटिलिटीज मेजर करता है, तो मतलब वो कुछ एक नंबर डिफाइन कर सके कि मुझे गुड ए ने से ट्वेंटी यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी डिराइव हुई है एंड गुड बी से ट्वेंटी फाइव हुई है। सो वो उसके पास उतने सेंस होने चाहिए कि वो डिफाइन कर सके कि उसे कितने यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी डिराइव हुई है। सो, हमारा जो कंज्यूमर है उसे रैशनल होना चाहिए। Independent utilities. All commodities consumed by the consumers are independent. MU of one commodity has no relation with MU of another commodity. जितनी भी कमोडिटीज कंज्यूम की गई हैं एक कंज्यूमर ने, वो उन सब की जो यूटिलिटी है वो इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। मतलब कि let's say clothes and shoes, जितना सेटिस्फैक्शन आपको क्लोथ्स को कंज्यूम करके मिल रहा है उसका इफेक्ट आपके शूज पर नहीं होना चाहिए। ये हमारा लॉ ऑफ डीएमयू बोलता है कि क्लोथ से जितना सेटिस्फेक्शन मिल रहा है वो क्लोथ्स को पता और शूज से जितना मिल रहा है वो शूज को पता। इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं है, कोई इंटर रिलेशन नहीं है, कोई वो लोग इंटरलिंक्ड नहीं है। ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग काम करते हैं दोनों कमोडिटीज पे।
Okay, fixed income and prices, income of a consumer and prices of the goods remain fixed. जो इनकम है एक पर्सन की और जो प्राइस है कमोडिटी के वो फिक्स्ड रहेंगे। अगर वो फिक्स्ड नहीं होंगे तो क्या होंगे स्टूडेंट्स? अगर जो इनकम है वो फिक्स नहीं हुई, मतलब कि मान लीजिए अभी मेरी इनकम है फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक, फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मैं तीन गुड्स को परचेज कर सकती हूँ एंड उनसे मुझे से twenty, thirty and forty utils of utility derive होती है, ठीक है। मेरी इनकम चेंज हो गई, मेरी इनकम इंक्रीज हो गई, सिक्स हंड्रेड मेरी इनकम हो गई। अब मैं चार यूनिट्स को कंज्यूम कर सकती हूँ, ठीक। और जो अब मुझे सेटिस्फेक्शन मिल रहा है पूरा, वो इनसे ज़्यादा मिल रहा है। मेरा कंजम्पशन मैंने सेम किया है बट जो सेटिस्फेक्शन मिल रहा है वो ज़्यादा मिल रहा है। और हमारा डीएमयू क्या बोलता है कि जो सेटिस्फेक्शन मिलता है आपको बार-बार कंज्यूम करने से वो डिक्रीज होता है। बट अगर मेरी इनकम इंक्रीज हो गई तो मेरा सेटिस्फेक्शन इंक्रीज हो जाएगा, ठीक। और अगर मेरी इनकम डिक्रीज हो गई तो मैं अपना मनी स्पेंड नहीं करना चाहूँगी। मैं जो फाइव हंड्रेड में मैं तीन कमोडिटीज़ खरीद रही थी, अब मैं फोर हंड्रेड में शायद दो ही कमोडिटीज़ खरीदूँ, क्योंकि मेरी इनकम डिक्रीज हो गई। मैंने सोचा यार नहीं वेस्ट करते मनी, वैसे भी इनकम तो है नहीं इतनी, तो कहाँ पैसा लगाएं, इसलिए ये एक पर्टिकुलर कमोडिटी को हम कंज्यूम ही नहीं करते। जब हम कोई सी कमोडिटी को कंज्यूम ही नहीं करेंगे तो फिर वो लॉ ऑफ डीएमयू वहाँ पे अप्लाई कैसे करेंगे, इसलिए जो इनकम है वो सेम रहेगी। Then prices of the goods remain same, जो प्राइजेस हैं वो भी सेम रहेंगे। इफ एक कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट है जो कि मुझे फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मिल रहा है, ओके, और वो मुझे थर्टी यूटिल्स ऑफ यूटिलिटी दे रहा है, ठीक। अब उस जो गुड है उसकी जो प्राइस है वो बढ़ गई एंड वो हो गई सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड उसकी प्राइस हो गई। तो अब मैं एज अ कंज्यूमर ये सोचूंगी कि नहीं, सिक्स हंड्रेड उसकी प्राइस हो गई, अब मुझे ये गुड नहीं खरीदना है, और अगर खरीदना है तो मुझे उतना सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा क्योंकि यार बहुत सारे पैसे लग रहे हैं, मुझे हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा देने पड़ रहे हैं। तो ये मेरा जो डीएमयू है वो होल्ड यहाँ पे ट्रू होल्ड नहीं करेगा। अगर इसकी प्राइस कम हो गई, ओके, फाइव हंड्रेड से फोर हंड्रेड हो गई, तो अब मुझे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगा क्योंकि मुझे कम अमाउंट में उतना ही मिल रहा है ना। तो हो सकता है अभी मुझे forty utils of utility provide कर दें, मतलब कि मेरा जो लॉ ऑफ डीएमयू वो उल्टा हो गया, इधर कंजम्पशन बढ़ा और यूटिलिटीज भी बढ़ी।
तो इसलिए ये अज्यूम करा जाता है कि लॉ ऑफ डीएमयू में इनकम एंड प्राइजेस सेम रहते हैं। Perfect knowledge, consumer knows the different goods on which income can be spent and the utility that is likely to get out of such consumption. एक जो कंज्यूमर होता है उसको पूरा नॉलेज होता है कि उसकी जो इनकम है वो किन किन डिफरेंट डिफरेंट गुड्स पर स्पेंड हो सकती है, किन किन गुड्स को खरीदने में लग सकती है, ठीक। और उन जो गुड्स को वो खरीदेगा उसमें से कितनी यूटिलिटीज उसको डिराइव होगी, ये कंज्यूमर को पता होता है। ऐसा माना जाता है लॉ ऑफ डीएमयू में। हमने अजम्पशंस देख लिए, क्या अजम्पशंस होते हैं। अगर वो अजम्पशंस को हम नहीं मानेंगे तो हमारा जो लॉ ऑफ डीएमयू है वो गलत हो जाएगा और उसे सही प्रूफ करने के लिए हमें वो अजम्पशंस मानने पड़ेंगे। Now diagrammatic explanation of law of DMU. हम डीएमयू की हमने स्टेटमेंट देख ली, क्या स्टेट करता है वो, अब हम उसका डायग्राम देख लेते हैं। डायग्राम से हमें और ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। हमारे पास यूनिट्स ऑफ आइसक्रीम दी गई है 1 2 3 4 5 6। टोटल यूटिलिटीज इन यूटिलिटी दी गई है and marginal utilities in utility in utils दी गई है। ओके, टोटल यूटिलिटी हमारी इंक्रीज होगी हर एक कंजम्पशन के बाद में ऑब्वियसली, क्योंकि आपकी ऐड होती जाएगी यूटिल्स। सो 20 से 36, 36 से 46, 50, 50, 44, ये हमारी टोटल यूटिलिटी है। मार्जिनल यूटिलिटी डिक्रीज हो रही है। हमारा जो डीएमयू है वो क्या स्टेट करता है, as more and more units of a commodity is consumed, commodity की यूनिट्स बढ़ती जा रही है, राइट, कमोडिटी की यूनिट्स बढ़ती जा रही है, 1 2 3 4 5 6, more and more units of the commodities consumed, the utility derived will decrease. जो यूटिलिटी डिराइव हो रही है हमें वो डिक्रीज हो रही है, एडिशनल यूटिलिटी जो डिराइव हो रही है। मार्जिनल यूटिलिटी हमें एडिशनल यूटिलिटी ही बताती है और डीएमयू क्या बोल रहा है, जो एडिशनल यूटिलिटी डिराइव हो रही है वो डिक्रीज हो रही है, राइट। और ये चीज हमें दिख रही है, देखिए 20 से 16 चली गई, डिक्रीज हुई, कम हुआ, 20 से 16 कम हुआ, इधर ये बढ़ा, 1 से 2 पे गया तो 20 से, अ, 16 पे चला गया, नाउ 16 से 10 फिर से कम हुआ, एंड इधर जो हमारी यूनिट है वो इंक्रीज हुई, 2 से 3 पे गई, 10 से 4 एक और बार कम हुआ, इधर हमारी यूनिट्स बढ़ी, फिर 4 से 0 और कम हुआ, यूनिट्स बढ़ी, एंड 0 से माइनस सिक्स और कम हुआ, यूनिट्स बढ़ी। ये जो पॉइंट है जब zero level of marginal utility हमें डिराइव हो रही है उसे हम पॉइंट ऑफ सेटाइटी कहते हैं। मतलब कि अगर पॉइंट ऑफ सेटाइटी के बियॉन्ड हमने कंजम्पशन कंज्यूम, कंजम्पशन कंटिन्यू रखा, फिर भी हम किसी कमोडिटी को कंज्यूम करते जा रहे हैं, तो जो यूटिलिटी डिराइव होती है हमें वो नेगेटिव में चली जाएगी। ओके, ये है एक शेड्यूल जो कि डिफाइन कर रहा है अपने लॉ ऑफ डीएमयू को।
लॉ ऑफ डीएमयू यही बोलता है, जैसे जैसे आप कमोडिटीज की यूनिट्स बढ़ाते जाएंगे आपकी जो एडिशनल यूनिट यूटिलिटी है वो कम होती जाएगी। एडिशनल यूटिलिटी हमारी कम हो रही है। ये एक शेड्यूल था। अब इसे हम ग्राफ पे प्लॉट करते हैं, उसे देखते हैं कि वो ग्राफ में कैसा दिखेगा। ओके, सो ये law of diminishing marginal utility का ग्राफ है। हमने marginal utility on our Y axis रखी है and units of the ice cream अपने एक्स एक्सिस पे प्लॉट कर दिए, 1 2 3 4 5 6, एंड इधर मार्जिनल यूटिलिटी प्लॉट कर दिए। हर एक कॉम्बिनेशन को, मतलब कि जब फर्स्ट यूनिट हमने कंज्यूम किया था तो 20 यूटिल्स हमें, अ, मिले थे आइसक्रीम को कंज्यूम करने पे। इधर ये बढ़ा, 1 से 2 पे गया, ये नीचे आ गया, यूटिलिटीज कम डिराइव हो रही है अब हमें। 2 से 3 पे गया, ये फिर से नीचे आ गया, कम यूटिलिटीज डिराइव हो रही है। 3 से 4 पे गया और नीचे आ गया, यूटिलिटीज कम होते जा रही है क्योंकि कंजम्पशन बढ़ता जा रहा है तो मेरी सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो रहा है। डी से ई पे गया, इधर ये आगे बढ़ा तो ये डी से इधर चला गया। और अब इस पॉइंट के बाद में जब मैं कंजम्पशन करूंगी तो वो नेगेटिव पे चला जाएगा, क्योंकि अब तो बहुत ही हो गया, अब तो मुझसे कुछ खाते नहीं बन रहा है, कुछ पीते नहीं बन रहा है, बहुत ज़्यादा एक्सेस हो गया है, तो अब जो यूटिलिटी वो नेगेटिव में चली जाएगी। अब बिल्कुल भी नहीं खा सकती मैं, बिल्कुल भी मन नहीं मेरा खाने का कुछ भी, तो वो नेगेटिव में चली गई। ठीक, तो जो ये हमारा एमयू कर्व है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग है। डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों है? क्योंकि जो हमारी यूटिलिटीज डिराइव हो रही है वो कम होती जा रही है, इसलिए वो डाउनवर्ड स्लोपिंग है, वो नीचे की साइड स्लोप कर रहा है। ऑलराइट, सो ये था हमारा law of diminishing marginal utility, जो कि ये बोलता है कि जैसे जैसे आपका कंजम्पशन बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी यूटिलिटी डिराइव कम होती जाएंगी। I hope आप सभी को क्लियर होगा कि लॉ ऑफ डीएमयू क्या होता है। नेक्स्ट, अ, क्लास में हम पढ़ेंगे कि कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम कैसे निकल-, मिलता है लॉ ऑफ डीएमयू के थ्रू। कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम क्या होता है और कंज्यूमर एक इक्विलिब्रियम पे कब आता है। इस वीडियो के नोट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। Thank you.